हेलो स्टूडेंट्स, तो बेटा आज स्टार्ट करेंगे अपन Bio-Chem 17 नंबर टेस्ट, जिसमें अपन टॉपिक कवर कर रहे हैं मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस, वंशानुगति के आणविक आधार। ओके, तो पूरा आपका एक चैप्टर से टेस्ट पेपर बनाया गया है, 100 क्वेश्चन है जिसको मैं अभी सोल्व करूंगा, और इसमें पूरा पेपर जो है बिल्कुल एनसीईआरटी बेस्ड है। इसके अलावा एनसीईआरटी के जो अच्छे अच्छे कॉन्सेप्ट्स हैं उनको पूरे इंक्लूड करने की पूरी कोशिश की गई है। कुछ डेटाबेस क्वेश्चन है, कॉन्सेप्चुअल है, डायग्रामेटिक क्वेश्चन हैं, तो पूरे चैप्टर को यहाँ पर कवर किया गया है। तो करें start. Question number first, which of the following statement is incorrect. कुछ स्टेटमेंट दी है आपको, चार स्टेटमेंट, इनमें आपको इनकरेक्ट स्टेटमेंट को क्या करना है, सेलेक्ट करना है। First statement, DNA is long polymer of deoxyribonucleotides, बिल्कुल सही है, statement is correct. Length of DNA is usually defined as the number of nucleotide, correct statement बेटा। जो डीएनए की लेंथ है वो डिपेंड करेगी उसमें कितने न्यूक्लियोटाइड्स प्रेजेंट हैं, नंबर ऑफ न्यूक्लियोटाइड्स उतने ज्यादा डीएनए की क्या होगी, लेंथ होगी। Option third, DNA act as genetic material in mostly organism, बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है। Nucleic acid act as genetic material in all organism without any exception, but DNA act as genetic material in all organism, ये स्टेटमेंट क्या हो जाएगा बेटा, इनकरेक्ट हो जाएगा। But mostly organism contain DNA as the genetic material. कुछ वायरसेज हैं जिनमें आनुवंशिक पदार्थ क्या होता है, आरएनए होता है, बाकी मोस्टली में कौन होगा, डीएनए होगा। तो statement correct. DNA consist four types of nitrogenous bases and one type of pentasaccharide. देखो समझो इसको, डीएनए में नाइट्रोजन बेस बेटा चार टाइप के होते हैं, बिल्कुल सिंपल है, adenine, guanine, thymine and cytosine. But जो पेंटासेकेराइड है वो नहीं होगी बेटा, डीएनए के अंदर कौन होता है, पेंटोज शुगर होती है। पेंटोज शुगर बोले तो मोनोसेकेराइड। तो यहाँ स्टेटमेंट क्या हो गया, ये इनकरेक्ट हो गया। यहाँ क्या आना चाहिए था, one type of monosaccharide, but यहाँ दे दिया पेंटासेकेराइड। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछा है तो answer will be fourth. Answer कौन सा होगा, फोर्थ। ओके, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। In nucleotides the bond between the phosphate and hydroxyl group of sugar is, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है। अगर मैं न्यूक्लियोटाइड की बात करूं तो बेटा एक तो होगी आपकी शुगर, एक तरफ जुड़ा होगा बेस और एक तरफ जुड़ा होगा फॉस्फेट। ये बात किसकी कर रहा है, between the phosphate and hydroxyl group the sugar. तो ये फॉस्फेट है और ये शुगर का कौन सा हाइड्रोक्सिल ग्रुप, तो यहां जो बॉन्ड है, ये वाला जो बॉन्ड है that is phosphoester bond, ये वाला बॉन्ड होता है ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड। तो आपने आंसर क्या करना है, फॉस्फोएस्टर बॉन्ड। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, सेकंड। ओके, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
According to Watson Crick model DNA consist two polynucleotide strand, those are. Obviously DNA के अंदर बेटा दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड क्या होती हैं, स्ट्रैंड होती हैं, दो रज्जु का बना होता है। और ये दोनों जो स्ट्रैंड हैं वाटसन क्रिक मॉडल में कुछ कैरेक्टर बता रखे हैं, उसके अकॉर्डिंग क्वेश्चन डिजाइन किया है। दोनों की ध्रुवता अलग अलग होगी, एक फाइव प्राइम है तो दूसरी थ्री प्राइम, दूसरी थ्री प्राइम तो ये हो जाएगी five prime. Parallel to each other गलत हो गया, दोनों स्ट्रैंड एक दूसरे के क्या होती हैं, anti parallel. Anti parallel to each other बिल्कुल सही है। आइडेंटिकल टू ईच अदर, दोनों स्ट्रैंड कभी भी आइडेंटिकल नहीं होंगे क्योंकि दोनों में बेस सीक्वेंस क्या होगा, डिफरेंट होगा। Parallel and identical to each other ये भी पॉसिबल नहीं है, तो आपका आंसर क्या होगा, anti parallel to each other, answer will be second. एक दूसरे के क्या है, प्रति समानांतर होती हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं अब। इन ए न्यूक्लिक एसिड, देखो न्यूक्लिक एसिड के अंदर जो डायरेक्शंस हैं बॉन्ड फॉर्मेशन की, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर क्वेश्चन डिजाइन किया है। बड़ा सिंपल है, देखो बेटा मैं पहले समझा देता हूँ। ये कोई न्यूक्लियोटाइड है और ये है नेक्स्ट न्यूक्लियोटाइड, और आपको पता है इनके बीच में कौन सा बॉन्ड होगा, phosphodiester bond, that is phosphodiester bond. और फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड की डायरेक्शन याद रखना बेटा, अच्छा क्वेश्चन है, पूछ लेता है। इस न्यूक्लियोटाइड में जो शुगर है उसका थर्ड प्राइम कार्बन और अगली वाली का फिफ्थ प्राइम कार्बन, इनके बीच में क्या बनेगा, फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड का फॉर्मेशन होगा। इसने ये पूछा है phosphate moiety link the X of one sugar of one nucleotide to the Y of the sugar of succeeding nucleotide, मतलब जो आगे वाला न्यूक्लियोटाइड है उससे किससे जुड़ा होगा। तो देखो यहां पर देखो लिंक द थ्री प्राइम कार्बन, ये बताया ना मैंने, इसका थ्री प्राइम कार्बन और अगले वाले का कौन होगा, फाइव प्राइम कार्बन। और ये यही पूछना चाह रहा है आपसे। तो यहां पर एक्स क्या है, X, X is three prime carbon और जो वाई है वो क्या होगा, फाइव प्राइम कार्बन। तो इसके अकॉर्डिंग आपका आंसर हो जाएगा three prime and five prime carbon respectively. Okay, next question पे चलते हैं अब। ठीक है, अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। Which of the following purine is present in both DNA and RNA. बड़ा सिंपल क्वेश्चन है, कॉन्सेप्चुअल है। अब ये क्या है, नाइट्रोजनस बेसिस के एग्जांपल। आपको ये बताना है कि कौन सा प्यूरिन इंपॉर्टेंट है, ये कौन सा प्यूरिन डीएनए आरएनए दोनों में कॉमन होता है। देखो बेटा, साइटोसिन क्या है, पिरिमिडिन का एग्जांपल है, तो साइटोसिन तो नहीं होगा, ठीक है, दोनों में होता है, लेकिन ये पिरिमिडिन है। थाइमिन पिरिमिडिन है, लेकिन थाइमिन दोनों में कॉमन नहीं होता। एडेनिन जो है वो प्यूरिन का एग्जाम्पल और एडेनिन डीएनए और आरएनए दोनों में पाया जाता है। यूरेसिल क्या है, पिरिमिडिन है, और यूरेसिल आपको पता है केवल किसमें होता है, आरएनए में पाया जाता है। तो इस क्वेश्चन के अनुसार आपका आंसर क्या हो जाएगा, third, adenine. Adenine present in both DNA and RNA and that is purine. तो प्यूरिन के एग्जाम्पल के अकॉर्डिंग आंसर क्या देना होगा आपको, एडेनिन। ओके, अब बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की।
Which is nucleotide. देखो बड़ा सिंपल क्वेश्चन है, कौन सा न्यूक्लियोटाइड है, और आपके, आपको पता है न्यूक्लियोटाइड, न्यूक्लियोसाइड, नाइट्रोजनस बेस, इनके ग्रुप्स देके पहचान करवा सकता है, तो अक्सर ऐसे क्वेश्चन भी आ जाते हैं। तो यहाँ न्यूक्लियोटाइड की बात करें तो देखो एडिनोसिन क्या है, nucleoside, guanosine nucleoside, cytidine nucleoside, but uridylate क्या होता है बेटा, न्यूक्लियोटाइड, क्योंकि यूरिडाइलेट किसका बना होगा, फॉस्फेट, राइबोज शुगर और नाइट्रोजनस बेस ही हो ही गया यूरेसिल। तो ये क्या हो जाएगा आपका न्यूक्लियोटाइड, क्योंकि इसके अंदर कितने घटक हो गए, तीन घटक हो गए, कौन कौन से, फॉस्फेट, शुगर तथा बेस। तो answer will be fourth. Next करें, which is incorrect about DNA helix model. अच्छे क्वेश्चन बन रहे हैं, सारे क्वेश्चन अपने लगभग कवर किए हैं डीएनए हेलिक्स मॉडल के। तो कौन सा इनकरेक्ट है, आपको सेलेक्ट आउट क्या करना है, जो इनकरेक्ट है। The two chains are coiled in a right handed fashion, दोनों श्रृंखलाएं दक्षिणावर्ती कुंडलित होती हैं, बिल्कुल सही है। जो आपस में इनमें घुमाव होता है ये कौन सा होता है, राइट हैंडेड होता है, याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। The pitch of helix is 3.4 nanometre. Pitch का मतलब है एक टर्न, डीएनए की जो कुंडली होती है उसमें जो सिंगल टर्न है उस सिंगल टर्न की लेंथ होती है 34 एंगस्ट्रॉम, याद रखना आपके एनसीईआरटी में दे रखा है 34 एंगस्ट्रॉम। और एंगस्ट्रॉम को अगर नैनोमीटर में बदलें तो कितना हो जाएगा बेटा, 3.4 नैनोमीटर। तो ये स्टेटमेंट भी क्या है, सही है, ये भी सही है। The backbone is constituted by the sugar and phosphate. जो बैकबोन है, मुख्य जो आधार है वो किसका बना होता है, शर्करा का और फॉस्फेट का, बिल्कुल करेक्ट है। Distance between base pair is 34 angstrom. तो दो बेस पेयर के मध्य की जो दूरी होती है, डिस्टेंस जो होती है वो होती है बेटा 3.4 एंगस्ट्रॉम, और यहाँ क्या दे दिया इसने, 34 एंगस्ट्रॉम। तो ये क्या हो गया, इनकरेक्ट हो गया इस मॉडल के अकॉर्डिंग। तो आंसर हो जाएगा आपका fourth. Okay, next question, in prokaryotes DNA negatively charged is held with some protein in a region termed as. बिल्कुल एनसीईआरटी का स्टेटमेंट है। जो प्रोकैरियोट होते हैं उनमें जो डीएनए है वो नेगेटिवली चार्ज्ड है, साइटोप्लाज्म में पाया जाता है, और इस नेगेटिवली चार्ज डीएनए के ऊपर कुछ विशिष्ट क्षारीय धन आवेशित प्रोटीन क्या होती है, बंधित होती हैं, जिनको अपन बोलते हैं पॉलीएमीन्स, और ये मिलकर जिस रीजन का निर्माण कर रही हैं इसी को बोलते हैं केंद्रकाभ, बोले तो न्यूक्लियोइड। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, nucleoid. Okay, select the correct statement, सही कथन का चुनाव करना है आपको। देखो सही कथन को चुनिए, चार कथन है आपके सामने। पहला, histone are positively charged acidic protein, गलत हो गया बेटा, धनावेशित है लेकिन ये अम्लीय प्रोटीन नहीं होती, ये होती है क्षारीय प्रोटीन।
Histone are rich in the basic amino acid lysine and asparagine, ये गलत हो गया यहाँ पर, लाइसिन एस्पार्जिन, एस्पार्जिन की जगह होना चाहिए था आर्जिनिन, तो स्टेटमेंट क्या हो गया, गलत। Histone are organized to form a unit of 8 molecule called histone octamer, बिल्कुल सही बात है। जो आपकी हिस्टोन होती हैं वो 8 हिस्टोन मिलकर क्या करती हैं, एक हिस्टोन ऑक्टामर का निर्माण करती हैं, जो धनावेशित होता है, जिसके चारों ओर डीएनए लिपटेगा और न्यूक्लियोसोम का निर्माण करेगा। Histone protein found in both eukaryote and prokaryote, statement wrong हो गया। हिस्टोन प्रोटीन जो है बेटा प्रोकैरियोट में नहीं पाई जाती, तो इसमें सेलेक्ट कर कौन सा करना है, करेक्ट को करेक्ट कौन सा हो जाएगा आपका, थर्ड हो जाएगा। Okay, next question, a typical nucleosome contain, important concept है। न्यूक्लियोसोम की अगर बात करें तो एक रफ डायग्राम बना रहा हूं बेटा, ये ऑक्टामर है, इस ऑक्टामर के चारों ओर ये डीएनए क्या होगा, रैप्ड अराउंड ऑक्टामर, यहां पर होगी H1, ये कौन है, H1, ये कौन हो गया, ऑक्टामर, और ये कौन है, डीएनए हेलिक्स। अब इस न्यूक्लियोसोम के अकॉर्डिंग देखो कॉन्सेप्ट, वन हिस्टोन ऑक्टामर एक टिपिकल प्रारूपिक न्यूक्लियोसोम में होता है, तो तुम्हारे सामने है एक हिस्टोन ऑक्टामर है, सही बात है। एंड एट एच वन हिस्टोन गलत हो गया, एच वन हिस्टोन जो होती है वो एक ही होती है, 8 नहीं होती है, तो ये क्या हो गया, इनकरेक्ट हो गया। 200 base pair of DNA helix, इसके चारों ओर जो डीएनए लिपटा है उसके अंदर 200 बेस पेयर ही होते हैं, तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल क्या है, सही है। आगे देखते हैं, 8 हिस्टोन ऑक्टामर एंड 1 एच वन तो गलत हो गया, हिस्टोन ऑक्टामर एक ही होता है, 8 नहीं होते हैं, संख्या में कितना ऑक्टामर, एक, तो ये भी incorrect. 2000 base pair of DNA helix नहीं हो सकता, तो आंसर क्या होगा आपका, सेकंड वाला बिल्कुल क्या है, करेक्ट है। ओके, सेलेक्ट the mismatch, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, मिसमैच को आपको सेलेक्ट करना है। ये देखो बेटा, हेटेरोक्रोमेटिन, जो हेटेरोक्रोमेटिन होता है वो होता है गहरा अभिरंजित, बिल्कुल सही मैचिंग है ये। यूक्रोमेटिन स्टेन लाइट, यूक्रोमेटिन कैसा होता है, हल्का अभिरंजित, सही है। NHC protein non histone chromosomal proteins, ये होती हैं बेटा अम्लीय होती हैं और ऋण आवेशित होती हैं, यहां पर मेंशन कर दिया पॉजिटिवली चार्ज, तो ये इनकरेक्ट मैचिंग हो गई। न्यूक्लियोइड बैक्टीरिया का कैरेक्टर है, तो बिल्कुल सही बात है। ओके, तो यहां पर मिसमैच कौन सा हो गया, थर्ड वाला हो गया। एनएचसी क्या होती है, एसिडिक प्रोटीन होती है और उन पे चार्ज क्या होता है, नेगेटिव होता है, याद कर लोगे। Okay, next question, which of the following structure is adenine. ये स्ट्रक्चर हमें बेटा याद करनी पड़ेगी आपको, दे रखी है स्ट्रक्चर। तो यहाँ पर एडेनिन की स्ट्रक्चर कौन सी है, सीधा स्ट्रक्चर पे चलते हैं अपन। ये आपका एडेनिन है, देखो इसमें दो है, और यहाँ एडेनिन की बात करें तो आपको पता है एडेनिन क्या होता है, 6 अमीनो प्यूरिन, तो ये हो गया ना, ये प्यूरिन रिंग है और इस पे 6 नंबर पे क्या है, अमीनो ग्रुप है, तो सीधा आंसर क्या हो जाएगा आपका, fourth.
Which of the following character belong to the nucleic acid? Nucleic acid से कौन सा कैरेक्टर जो है उसके संबंध में सही है वो आपको चुनना है। पहला क्या दिया है, presence of 5 carbon monosaccharide. Nucleic अम्ल में कौन सी शुगर होती है बेटा? पेंटोज शुगर होती है, और पेंटोज शुगर जो होती है वो 5 कार्बन वाली शुगर और कौन सी होती है? मोनोसैकेराइड। तो ये बिल्कुल सही बात है। पॉलीमर ऑफ न्यूक्लियोटाइड होते हैं ये, ये भी करेक्ट है। जेनेटिक मटेरियल होता है, सही है। माइक्रोबायोमोलिक्यूलर इन नेचर, ये नहीं होता। न्यूक्लिक अम्ल क्या होता है? मैक्रोबायोमोलिक्यूल का एग्जाम्पल है। तो कौन कौन से हैं इसमें? ए बी सी, ऑप्शन पे जाओ जहां पर ए बी सी है, only A B and C. तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? Second. Next question, which is not transcriptional unit. आपने पढ़ा है बेटा जो अनुलेखनी इकाइयां हैं, जो ट्रांसक्रिप्शनल यूनिट्स हैं, कौन कौन सी होती हैं? Promoter, structural gene and terminator. अब तुम्हारे सामने है कौन सा जो है नहीं होगा, स्ट्रक्चरल जीन होगी ना सिस्ट्रॉन, एक टर्मिनेटर आ गया, एक प्रमोटर, ओरिसाइड जो है उसका ट्रांसक्रिप्शनल, ट्रांसक्रिप्शन में कोई रोल नहीं होता। ये क्या है? रेप्लिकेशन में हेल्प करेगी। तो आंसर सीधा क्या हो जाएगा आपका? थर्ड। इन गिवन डायग्राम, देखो न्यूक्लियोसोम का डायग्राम भी अपन ने ले लिया है ताकि ये भी कवर हो जाए, इससे क्वेश्चन काफी सारे बन सकते हैं। तो गिवन डायग्राम अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था बेटा, ए जो है वो है डीएनए, बी कौन है बेटा? एच वन है, और सी कौन है? ये है आपका ऑक्टामर। कौन है? ऑक्टामर। अब पूछा क्या है इसने? कोर ऑफ हिस्टोन मॉलिक्यूल दे रखा है और इसने पूछा है गिवन डायग्राम आइडेंटिफाई बी। आपको बी को पहचानना है तो सीधा बी पे जाओ, बी कौन है? एच वन, और आपका आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? एच वन। कर लोगे? यहाँ थोड़ा दिखाई नहीं दे रहा, यहाँ कर लेना एच वन हिस्टोन। ओके, अब बात करते हैं next question, which is correct about DNAs and DNase. देखो बेटा बड़ा इंपॉर्टेंट आपके एनसीईआरटी से ही क्वेश्चन उठाया गया है। इसमें दो वर्ड पूछे हैं, एक तो है डीएनएज, ये भी प्रोनाउंसिएशन इसका डीएनएज आ रहा है, तो बड़ा सिंपल है। डीएनए का जो प्लूरल फॉर्म होता है, बहुवचन होता है, वो होता है एस लगा दो डीएनएज, और जो डीएनएज है ए एस ई लगाते ये हो जाएगा एंजाइम, जो डीएनए को क्या करता है? डाइजेस्ट करता है, और ये क्या है? न्यूक्लिक एसिड है, डीएनए है बहुवचन। तो इसने यही तो पूछा है about DNase and DNase. DNA S बोले तो प्लूरल हो गया DNA is nucleic acid and DNase is protein. तो डीएनए क्या है? न्यूक्लिक एसिड है, सही बात है। और डीएनएज क्या है? एंजाइम, और एंजाइम कौन होते हैं बेटा? प्रोटीन नेचर के होते हैं। तो बिल्कुल क्या है ये सही है, लेकिन आगे भी देखते हैं। बोथ आर एंजाइम, दोनों एंजाइम नहीं है। बोथ आर प्रोटीन, दोनों प्रोटीन नहीं है। डीएनए एस बोले तो प्लूरल डीएनए, हाइड्रोलाइज the DNase, ये गलत हो गया, उल्टा करना चाहिए था। ये इसको हाइड्रोलाइज थोड़ा ना करेगा, डीएनए जो है वो किसको हाइड्रोलाइज करता है? डीएनए को हाइड्रोलाइज करता है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? फर्स्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें अब। Which is not a conclusion of Frederick Griffith. Griffith का जो एक्सपेरिमेंट है वहां का क्वेश्चन है, उसने काफी कंक्लूजन दिए थे। अब सुनो, पहले इसको मैं ब्रीफ कर दूं बेटा। ग्रिफिथ ने अपने एक्सपेरिमेंट में लास्ट में क्या बोला था कि भैया जो आर स्ट्रेन है न्यूमोकोकस की, जो स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनिया होता है, वो चेंज हो जाती है किसमें, एस स्ट्रेन में, लेकिन किसकी उपस्थिति में, हीट किल्ड एस स्ट्रेन, क्योंकि हीट किल्ड एस स्ट्रेन से कोई ट्रांसफॉर्मिंग फैक्टर होता है जो आर स्ट्रेन के अंदर एंटर होता है, जो आर को किसमें बदल देता है, एस में, और एस स्ट्रेन का मतलब हो गया आर के चारों ओर पॉलीसेकेराइड की लेयर का निर्माण हो जाता है, बोले तो ग्लाइकोकैलिक्स का निर्माण हो जाता है। तो इसको ही बोला था इसने transformation, that is called transforming principle. R strain pneumococcus R transformed by heat killed S strain pneumococcus, बिल्कुल सही है, आपको तो गलत को चुनना है, तो ये स्टेटमेंट क्या है, सही है। Transforming factor is transferred from heat killed S strain to R strain, ये बताया ना, जो ट्रांसफॉर्मिंग फैक्टर है वो हीट किल्ड एस स्ट्रेन से आर स्ट्रेन में क्या होता है, स्थानांतरित होता है, ये उसने कंक्लूजन दे दिया था। Trans, transforming factor is DNA, बिल्कुल गलत बात है। ग्रिफिथ ने ये नहीं बताया था कि ट्रांसफॉर्मिंग फैक्टर कौन होता है, उसकी बायोकेमिकल नेचर को नहीं समझा पाया था, और आपने किसके अकॉर्डिंग आंसर देना है, ग्रिफिथ के कंक्लूजन के अकॉर्डिंग। तो उसका कंक्लूजन ये नहीं था, ये तो किसने बताया था, एवरी, मैक्लियोड एंड मैकार्टी। हर्षे और चेस ने फिर उसका सुस्पष्ट प्रमाण दिया था। तो यहाँ आंसर क्या हो जाएगा, बड़ा सिंपल सा है, आपका थर्ड हो जाएगा, ये कंक्लूजन ग्रिफिथ का नहीं है। और आगे बिल्कुल सही है, heat killed S strain R strain synthesize a smooth polysaccharide coat become virulent, ये मैं डिस्कस कर चुका हूं। ओके, अब चलें नेक्स्ट क्वेश्चन पे। The unequivocal proof that DNA is the genetic material came from the experiment of, तो सुस्पष्ट प्रमाणित किसने किया था कि डीएनए ही क्या है, आनुवंशिक पदार्थ है। बिल्कुल पेटेंट क्वेश्चन है, हर्षे तथा चेस कर लोगे, हर्षे तथा Chase. Which of the following experiment was based on radioactivity? Molecular biology में काफी एक्सपेरिमेंट्स हैं, तो आपको ये बताना है कि कौन से एक्सपेरिमेंट में रेडियो एक्टिविटी का उपयोग किया गया था। हर्षे और चेस ने रेडियो एक्टिविटी काम में ली थी, याद करो बेटा, P three two thirty two and S thirty five. Miesel and Stahl experiment में इसका उपयोग नहीं किया गया, ये डेंसिटी पर आधारित था। ग्रिफिथ ने भी उपयोग नहीं किया, इन्होंने उपयोग नहीं किया, तो आंसर आपका सीधा क्या हो जाएगा, हर्षे तथा Chase experiment. Next question, in Hershey and Chase experiment bacteria that are infected with bacteriophage that has radioactive DNA are radioactive, indicate that. बड़ा सिंपल है, हर्षी चेस एक्सपेरिमेंट उन्होंने किया, तो स्टेटमेंट क्या है, जो जीवाणु विकिरण सक्रिय डीएनए रखने वाले जीवाणु भोजी से संक्रमित किए गए थे वे विकिरण सक्रिय रह, रहते हैं, यह सूचित करता है। उसमें दो अलग अलग एक्सपेरिमेंट हैं, ये उसने फर्स्ट केस की बात की है। तो बताओ इससे क्या स्पष्ट होगा कि इसका मतलब डीएनए जीवाणुओं में प्रविष्ट होता है, लेकिन प्रोटीन होती या नहीं होती इसका आइडिया इस केस में नहीं लगेगा। तो आपका कंक्लूजन क्या रहना चाहिए, क्या सूचित करेगा ये, DNA enter into the bacteria. Protein की बात नहीं कर सकते, प्रोटीन के लिए फिर वो दूसरा एक्सपेरिमेंट, उसमें प्रोटीन को रेडियो लेबल्ड लेना पड़ेगा। तो इसका सीधा आंसर हो जाएगा DNA enter into the bacteria. देखो DNA enter into the bacteria but not protein, तो not protein ये थोड़ी ना कह सकते हैं अपन, ये तो किसके आधार पर बताएंगे, अगले वाले केस के आधार पर। तो यहाँ केवल क्या कंक्लूजन होगा, क्या इंडिकेट करेगा कि डीएनए एंटर होता है, प्रोटीन का भी आइडिया हमें नहीं है। तो आपका कंक्लूजन होगा DNA enter into the bacteria. Next question, which of the following is not a property of genetic material? कौन सी जेनेटिक मटेरियल की प्रॉपर्टी नहीं है? बड़ा सिंपल है, it should be able to generate its replica, इसमें प्रतिकृति करने की क्षमता होनी चाहिए, बिल्कुल सही बात है। It should stable chemically and structurally, ये बिल्कुल रासायनिक रूप से और संरचना रूप से क्या होना चाहिए, स्थायी होना चाहिए। It should provide the scope for fast changes, यहां गड़बड़ हो गई बेटा, म्यूटेशन होने चाहिए लेकिन स्लो चेंजेज, म्यूटेशन की रेट क्या होनी चाहिए, स्लो, तो ये उसका गुण नहीं होगा। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, थर्ड हो जाएगा। Next question, consider the following statements. कुछ स्टेटमेंट दिए, पहले उनको आप ध्यान से पढ़ें, उसके बाद क्वेश्चन पे जाना है। Both nucleic acid have ability to direct their duplication, बिल्कुल सही है, डीएनए आरएनए दोनों में प्रतिकृति करने की क्षमता पाई जाती है। Mutation occurs in both DNA and RNA, बिल्कुल सही है, म्यूटेशन आनुवंशिक पदार्थ में होता है और दोनों आनुवंशिक पदार्थ का कार्य करते हैं। DNA is more reactive than RNA, ये गलत हो गया बेटा, डीएनए आरएनए की तुलना में कम रिएक्टिव होता है, आरएनए ज्यादा रिएक्टिव होता है। RNA can directly code for synthesis of the protein, बिल्कुल सही है, आरएनए जो है डायरेक्टली प्रोटीन संश्लेषण में हेल्प करता है, डीएनए जो है प्रोटीन संश्लेषण के लिए आरएनए पर निर्भर होता है और आरएनए डायरेक्ट प्रोटीन सिंथेसिस में इन्वॉल्व होता है। तो यहाँ पर देखो करेक्ट ऑप्शन कौन से है, सामने है, ए है, बी है एंड डी। तो ए बी डी किस ऑप्शन में है पहचानो, ए बी एंड डी। तो इसमें पहला ही क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा। Next, RNA is less stable than DNA. बेटा आरएनए जो है वो डीएनए से कम स्थायी होता है, सही बात है, लेकिन उसका कारण क्या है? एक तो आरएनए में ओएच ग्रुप पाए जाते हैं, पहला कारण, मेन कारण। प्रेजेंस ऑफ डीऑक्सी राइबोज, ये तो आरएनए में होती नहीं है तो इस पे नहीं जाएंगे। Presence of uracil instead of thymine, thymine uracil की तुलना में अधिक स्थायी होता है और आरएनए में क्या है, यूरेसिल है, तो ये भी क्या हो गया, उसके कम स्थायित्व का कारण हो गया। तो आंसर कौन सा होगा बेटा, ये भी कारण है, ये भी कारण है, तो आंसर कर दो first and third both. Answer कौन सा हो जाएगा, चौथा। Okay, ओके, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इन मिजेल्सन स्टोल एक्सपेरिमेंट, देखो मिजेल्सन स्टोल एक्सपेरिमेंट से क्वेश्चन डिजाइन किया है, उस एक्सपेरिमेंट में आपने अच्छे से सारी कैलकुलेशन वगैरह जो है कैल-, कैलकुलेट किए होंगे, तो उसके अकॉर्डिंग मैं क्वेश्चन बना, बना रहा हूँ। देखो अगर ई कोलाई को आप 80 मिनट तक ग्रो करवाओगे, ध्यान से सुनना बेटा, कितने मिनट तक? 80 मिनट तक। तो ऑब्वियसली 80 मिनट के बाद कौन सी जनरेशन आएगी? 20 का भाग लगा दो, बोले तो चौथी जनरेशन। और चौथी जनरेशन में कितने जीवाणु मिलेंगे? 2 की पावर एन, टोटल कितने हो जाएंगे बेटा? 16 हो जाएंगे। कितने? 16। ठीक है, अब इन 16 डीएनए मॉलिक्यूल में, एक जीवाणु में एक डीएनए मॉलिक्यूल होता है, उन्होंने ये पूछा है कि लाइट और हाइब्रिड डेंसिटी डीएनए मॉलिक्यूल कितने होंगे, तो आपके सामने है लाइट और हाइब्रिड। तो मिजेल्सन एक्सपेरिमेंट में हर बार मीडियम अपन लाइट काम में ले रहे हैं, तो फंडा है ये याद रखना, कितनी भी जनरेशन हो हाइब्रिड हमेशा कितने रहेंगे? 2 रहेंगे, और बाकी सारे क्या होंगे? लाइट होंगे। तो 16 में से लाइट कितने होंगे बेटा? लाइट 14, और हाइब्रिड कितने होंगे? 2 होंगे। रेशियो निकाल लो, seven is to one, answer क्या हो जाएगा आपका? सेकंड हो जाएगा। Okay, next question, the semi conservative DNA replication scheme was proposed by, किसने सबसे पहले इसका सुझाव दिया था? वॉटसन एंड क्रिक ने। The experiment prove that DNA in chromosome also replicate semi conservatively was performed by, eukaryote में सबसे पहले किसने साबित किया था कि डीएनए जो है वो अर्ध संरक्षी विधि द्वारा होता है? प्रोकैरियोट में तो कौन आ गए बेटा आपके? एक्सपेरिमेंट किसका आपने पढ़ा है ना, मिजेल्सन एंड स्टोल। और यूकैरियोट की बात करें तो आंसर जाएगा आपका टेलर। कौन जाएगा? टेलर। और ये डायरेक्ट आपको याद रखना। The main enzyme of DNA replication, DNA replication का मेन एंजाइम कौन होता है बेटा? डीएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज, जो डीएनए से डीएनए का निर्माण करता है। तो सीधा आंसर करो, DNA dependent DNA polymerase, answer will be third. Which is incorrect about replication, replication के संदर्भ में कौन सा इनकरेक्ट है? देखें, energetically replication is very expensive process, बिल्कुल सही है, इसमें काफी एनर्जी खर्च होती है। तुम्हारी एनसीईआरटी का स्टेटमेंट है ये बिल्कुल। इट इज सेमी कंजर्वेटिवली, अभी बात कर रहे थे, मोड कैसा है? सेमी कंजर्वेटिव, अर्ध संरक्षी। सेमी डिसकंटिन्यूअस, पता ही है बेटा आपको, एक तरफ तो कंटिन्यूअस बनता है और एक तरफ डिसकंटिन्यूअस, तो क्या बोलते हैं इसको? अर्ध असतत। क्या होता है? अर्ध असतत, सेमी डिसकंटिन्यूअस। सेमी कंटिन्यूअस ये नहीं कहेंगे, वर्ड ये यूज नहीं करेंगे, कौन सा यूज करेंगे? अर्ध असतत। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? इनकरेक्ट वाला fourth. Okay, The substrates of DNA polymerase is, तो बताओ डीएनए जो पॉलीमरेज है उनके क्रियाधार कौन से होते हैं? तो डीएनए पॉलीमरेज बेटा क्या करेगा, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड्स का करेगा बहुलीकरण। और जो सबस्ट्रेट हैं, जो डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड्स आते हैं, वो हमेशा आएंगे ट्राइफॉस्फेट की फॉर्म में। कौन सी फॉर्म में? ट्राई, क्योंकि उनके दोहरे उद्देश्य हैं, सबस्ट्रेट भी हो गए और ये ऊर्जा भी प्रदान कर देंगे। तो बताओ कौन से पे जाओगे आप? DNTPs, deoxynucleoside triphosphates are the substrate of DNA polymerase. Clear? During replication the same continuously synthesized fragments are later joined by. अभी बात की थी, एक तरफ तो क्या होगा कंटिन्यूअस और इधर डिसकंटिन्यूअस डीएनए के जो फ्रेगमेंट बनेंगे उनको बाद में कौन जोड़ेगा? डीएनए लाइगेज। तो सीधा आंसर क्या हो जाएगा आपका? DNA ligase second. In which process polymerization of deoxyribonucleotide always occurs in 5 prime to 3 prime direction? <laughs> बड़ा सिंपल बनाया देखो, उसने बोला है कि कौन से प्रक्रम में डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड्स का बहुलीकरण होता है। तो डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड्स का बहुलीकरण का मतलब हो गया डीएनए का निर्माण। और देख लो तुम कौन से प्रक्रम में डीएनए का निर्माण हो रहा है, तो ट्रांसलेशन तो नहीं हो सकता, यहां तो प्रोटीन बनती है। रेप्लिकेशन डीएनए बनेगा, सही है। रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन में भी क्या बनेगा बेटा? डीएनए बनेगा, किससे? आरएनए से डीएनए का निर्माण। तो इन दोनों में क्या हो रहा है? डीएनए का निर्माण हो रहा है। और हमेशा कौन सी दिशा में होता है? 5 प्राइम टू 3 प्राइम। तो आपका आंसर तो सेकंड हो ही जाएगा। फिर भी देखो रेप्लिकेशन दिया है या translation not possible, transcription RNA बनता है, डीएनए की बात कर ही नहीं सकते वहां पर, तो आंसर क्या होगा आपका? Second. Which is not required during replication. तो रेप्लिकेशन में कौन आवश्यक नहीं है? ओरिसाइट चाहिए बेटा, डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम चाहिए, हेलिकेज अनवाइंडिंग के लिए चाहिए, लेकिन प्रमोटर का उपयोग डीएनए रेप्लिकेशन में नहीं है, ये ट्रांसक्रिप्शन में हेल्प करता है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? Third. Select the incorrect statement, गलत कथन का चुनाव करना आपको। देखते हैं, DNA polymerase can not initiate the process of replication, बिल्कुल सही बात है, ये गलत नहीं है। डीएनए पॉलीमरेज प्रतिकृति की शुरुआत नहीं कर सकता, वो इनिशिएशन नहीं कर सकता। Replication does not initiate randomly at any place in DNA, बिल्कुल सही है। रेप्लिकेशन हर जगह प्रारंभ नहीं हो सकता, इसके लिए कुछ विशिष्ट स्थल होते हैं जिनको बोलते हैं ओरिसाइट, वहीं रेप्लिकेशन क्या होता है? स्टार्ट होता है। Replication occurs within replication fork, बिल्कुल सही है। जो स्मॉल ओपनिंग्स होती हैं, ये स्मॉल ओपनिंग्स, उन्हीं में क्या होता है? रेप्लिकेशन, जिनको अपन बोलते हैं ना रेप्लिकेशन फोर्क, कैसी होती है? Y shaped. In prokaryote replication takes place at S phase, गलत हो गया बेटा, प्रोकैरियोट में एस फेज नहीं होती है, प्रोकैरियोट में रेप्लिकेशन कब होता है? डिवीजन से पहले। एस फेज तो यूकैरियोटिक डिवीजन में कंसिडर की जाती है। तो आंसर हो जाएगा आपका फोर्थ।
Which is a monomer unit of RNA. बड़ा सिंपल क्वेश्चन है लेकिन बहुत स्कोरिंग है, सिली मिस्टेक करवा सकता है। आरएनए की एकलक इकाइयां कौन सी होती हैं? आरएनए किसका बहुलक होता है बेटा? किसका? आरएनएमपीज, राइबोन्यूक्लियोसाइड मोनोफॉस्फेट्स का बहुलक होता है। Clear? In given replication fork identify A B C and D. ये तुम्हारी एनसीईआरटी का डायग्राम है। अब देखें बेटा, यहां पर इसको थोड़ा साइड में कर देते हैं, ये लो ए बी सी डी आपको आइडेंटिफाई करना है। तो यहां देखो बेटा, ये फाइव प्राइम है तो ऑब्वियसली यहां पर थ्री प्राइम, इसके अकॉर्डिंग आप सारे प्राइम डिफाइन कर सकते हो। यहां होगा फाइव प्राइम, ये three prime, five prime, three prime, यहां हो जाएगा फाइव प्राइम और थ्री प्राइम, क्योंकि आप डीएनए की डायरेक्शन को देख के ही बता सकते हो ना, डीएनए का निर्माण हमेशा फाइव प्राइम से थ्री प्राइम दिशा में होता है। अब देखो आपके अकॉर्डिंग आंसर क्या होना चाहिए। इसने पूछा है ए, तो ए कौन होगा बेटा? फाइव प्राइम, ये रहा फाइव प्राइम। बी कौन होगा? थ्री प्राइम, थ्री प्राइम। इसके बाद सी की बात करें, सी कहाँ पे है? ये रहा फाइव प्राइम, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? डी क्या होगा यहाँ पर? थ्री प्राइम, तो आंसर हो जाएगा थर्ड वाला चला जाएगा। कर लिया होगा, बड़ा सिंपल सा है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। If human cell, बड़ा अच्छा क्वेश्चन बना है। यदि मानव कोशिका को आप रेडियो सक्रिय थाइमिन युक्त माध्यम में संवर्धित करवाते हैं, ह्यूमन सेल आप जानते हो बेटा, ह्यूमन सेल के अंदर अगर बात करें अपन तो two N equal to forty six, कितने गुणसूत्र होते हैं? छियालीस गुणसूत्र होते हैं। अब ये क्या कह रहा है? थाइमिन, रेडियो एक्टिव थाइमिन युक्त माध्यम में इसको क्या करवाना है? संवर्धित करवाना है। तो यहाँ पर देखना रेप्लिकेशन का और सेल डिवीजन दोनों के क्या है कॉन्सेप्ट काम आएंगे आपके। और आपको पता है जैसे ये एस फेज में जाएगी तो पता है ना डीएनए क्या हो जाता है? रेप्लिकेट। तो डीएनए में जब रेप्लिकेशन होगा तो दो डीएनए मॉलिक्यूल बनेंगे, और जैसे रेप्लिकेशन होगा तो नया डीएनए जब मॉलिक्यूल बनेगा उसमें रेडियो एक्टिविटी आएगी कि नहीं आएगी? बिल्कुल आएगी, क्योंकि दोनों स्ट्रैंड सेपरेट होंगी तो दोनों स्ट्रैंड के पूरक जो है नई स्ट्रैंड जो बनेंगी वो क्या होंगी? रेडियो एक्टिव। तो यहां पर देख लो, इस डीएनए में भी एक स्ट्रैंड रेडियो एक्टिव है, इसमें भी क्या है स्ट्रैंड रेडियो एक्टिव, और ये क्या है एक डायाड का फॉर्मेशन हो गया। तो बताओ मुझे ऐसे कितने हैं? छियालीस हैं। तो प्रत्येक गुणसूत्र में दो सिस्टर क्रोमेटिड हैं और प्रत्येक सिस्टर क्रोमेटिड के अंदर डीएनए मॉलिक्यूल में एक रज्जु क्या है? रेडियो एक्टिव होगी। तो बताओ मेटाफेज के अंदर कितने क्रोमेटिड रेडियो सक्रिय मिलेंगे? तो सारे के सारे क्रोमेटिड क्या होंगे? रेडियो सक्रिय होंगे। मेरे ख्याल से आपको बात समझ में आ गई होगी। रेप्लिकेशन का मेथड लगाना है, क्योंकि रेप्लिकेशन जैसे होगा तो सेमी कंजर्वेटिव मोड होगा, दोनों रज्जु सेपरेट, नई रज्जु क्या है? रेडियो एक्टिव। तो जो गुणसूत्र है वो रेप्लिकेटेड हो गया, एक गुणसूत्र में दो सिस्टर क्रोमेटिड, दोनों की दोनों क्या होंगी? रेडियो एक्टिव। और टोटल कितने क्रोमेटिड होंगे मेटाफेज में? 92, क्योंकि 46 क्रोमोसोम है, डबल कर दो तो बानवे के बानवे सिस्टर क्रोमेटिड जो है, जो क्रोमेटिड में रेडियो सक्रियता आपको मिलेगी। तो आंसर क्या हो जाएगा? सेकंड। ओके, The process of copying genetic information from one strand of DNA into RNA is termed as, बिल्कुल सिंपल है, इसको बोलेंगे अपन ट्रांसक्रिप्शन, बोले तो अनुलेखन। आंसर हो जाएगा आपका फर्स्ट। प्रिंसिपल ऑफ कॉम्प्लीमेंट्रिटी, जो पूरकता का सिद्धांत है वो कौन से प्रक्रम में लागू होता है? सबको मालूम बेटा, रेप्लिकेशन में भी होता है और ट्रांसक्रिप्शन, दोनों में क्या होता है? कॉम्प्लीमेंट्री रूल लागू होगा, क्योंकि टेम्पलेट काम करेगी और टेम्पलेट के पूरक नई स्ट्रैंड का निर्माण होता है। तो आंसर क्या हो जाएगा? Third. Which is transcriptional unit, पहले भी आया था, देखो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है इसलिए एक बार इसको फिर से आपको देखो नए तरीके से पूछा गया है, कौन सा अनुलेखनीय इकाई है? तो देखो प्रमोटर भी है, स्ट्रक्चरल जीन भी है, ये नहीं होगी तो आंसर क्या करोगे? Both first and second. Which enzyme catalyse the transcription process, बड़ा सिंपल है लेकिन इंपॉर्टेंट है। ट्रांसक्रिप्शन में जो एंजाइम होता है बेटा कौन होता है? डीएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज, जो डीएनए से आरएनए का निर्माण करता है। तो छांटो इसमें से डीएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज, पहला ही आपका आंसर हो जाएगा। Clear? Select the sequence of RNA transcribe from the given DNA. आपको एक डीएनए दे रखा है डबल स्टैंडर्ड और उससे ये बताना है कि इससे जो आरएनए बनेगा उसका सीक्वेंस क्या होगा। बड़ा सिंपल फंडा होता है, टेम्पलेट और कोडिंग स्ट्रैंड दे रखी है दोनों अलग अलग। तो जो आरएनए बनेगा वो टेम्पलेट के बिल्कुल क्या होता है बेटा? कॉम्प्लीमेंट्री, और जो कोडिंग है उसके बिल्कुल क्या होगा? सेम होगा। कोई भी फंडा आप काम में ले सकते हो। तो आप देख लो कोडिंग का बिल्कुल सेम बना दो आप तो, लेकिन वहां थाइमिन की जगह क्या लगा दो? यूरेसिल, या फिर टेम्पलेट का कॉम्प्लीमेंट्री करके देखो बेटा, ये रहा आपका यू ए सी सी यू। तो थर्ड जो ऑप्शन दे रखा है उसका जो आरएनए सीक्वेंस है, देखो टेम्पलेट के क्या है? पूरक है, और कोडिंग के क्या है? बिल्कुल समान है। तो आंसर हो जाएगा third. Next, initially RNA polymerase bind with DNA at which unit? जब भी आरएनए पॉलीमरेज आएगा तो डीएनए पर उसको बंधित होना है, तो कौन सी इकाई से बंधित होता है? Promoter. Promoter is the binding site for RNA polymerase. Answer हो जाएगा third. Select the correct matching, बड़ा सिंपल है, करेक्ट मैचिंग को सेलेक्ट करना है। प्रमोटर डाउन स्ट्रीम, गलत बात है बेटा, प्रमोटर अपस्ट्रीम में होता है। टर्मिनेटर अपस्ट्रीम, गलत बात है, टर्मिनेटर हमें मिले, कहां मिलेगा? डाउन स्ट्रीम में। सिस्ट्रॉन अपस्ट्रीम, ये भी क्या हो गया? गलत। सिस्ट्रॉन किसमें होता है? डाउन में। प्रमोटर अपस्ट्रीम, ये बिल्कुल सही मैचिंग है, इनको याद भी रखना है, क्वेश्चन आते हैं इनसे। प्रमोटर क्या होता है? अपस्ट्रीम होता है, और टर्मिनेटर और स्ट्रक्चरल जीन क्या होती है? डाउन स्ट्रीम में मिलेंगे। ओके, आंसर फोर्थ हो जाएगा। Which is not belong to promoter, कौन सा प्रमोटर से संबंधित नहीं है? उन्नायक से संबंधित कौन सा नहीं है? देखते हैं, उन्नायक जो है Located towards the five prime end of the structural gene, बिल्कुल सही बात है, फाइव प्राइम एंड पे होता है संरचनात्मक जीन के। It is binding site of RNA polymerase, अभी बात की थी, सही है। Define the coding and template strand, important है बेटा, प्रमोटर ही कोडिंग और टेम्पलेट रज्जु को क्या करता है, परिभाषित करता है। अगर आप प्रमोटर की स्थिति को टर्मिनेटर से बदल दोगे तो दोनों की परिभाषा क्या हो जाएगी, बदल जाएगी। इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट एनसीईआरटी का पक्का यहां से कॉन्सेप्ट लगा सकता है वो। हेल्प इन टर्मिनेशन, कोई रोल नहीं है, टर्मिनेशन में प्रमोटर का रोल नहीं होता, टर्मिनेटर का रोल होता है। आंसर क्या हो जाएगा, fourth. Next question, which is correct about gene. Gene के संदर्भ में कौन सा सही है? देखो बेटा, फंक्शनल यूनिट ऑफ इनहेरिटेंस, आनुवंशिक की क्रियात्मक इकाई, बिल्कुल सही बात है। लोकेटेड ऑन डीएनए, डीएनए पर उपस्थित होती है। डीएनए सीक्वेंस कोडिंग देख लो बेटा, टीआरएनए, आरआरएनए और एमआरएनए बनाने वाला डीएनए का भाग ही क्या कहलाता है, जीन कहलाता है। तो इसमें क्या हो गया, सारे हो गए, तो आंसर क्या करोगे, more than one options are correct. Next question, the poly A tail of mRNA consist of multiple adenine units in the form of. बड़ा प्यारा कॉन्सेप्ट है, आपको पता है जब प्रोसेसिंग होती है एचएनआरएनए में तो यहाँ पर तो फाइव प्राइम कैपिंग होती है और यहाँ पर थ्री प्राइम टेलिंग। टेलिंग में क्या जोड़े जाते हैं बेटा, ये ए ए ए, और ये एक्चुअल में ए किसको रिप्रेजेंट करते हैं, ये है एडिनाइलेट। कौन है ये, ए एम पी होते हैं, ये एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट जो न्यूक्लियोटाइड है ये, तो किस फॉर्म में है ये, एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट। आंसर क्या हो जाएगा आपका, सेकंड हो जाएगा। Property of codon for always coding a specific amino acid is called. बड़ा सिंपल पूछा है, कोडोन के लिए हमेशा एक विशिष्ट अमीनो अम्ल को कोडित करने का गुण क्या कहलाता है, ये कहलाता है, ये क्या है, अपने अमीनो एसिड के लिए विशिष्ट होते हैं और क्या है, असंदिग्ध होते हैं। तो ऑप्शन में जाओ, अपहासित, अपहासित, असंदिग्ध और संदिग्ध, तो आंसर क्या होगा आपका, सेकंड। ये क्या है, नॉन एम्बिगुअस होते हैं, असंदिग्ध होते हैं, ये अपने अमीनो एसिड के लिए क्या है, विशिष्ट है। ई कोलाई सेल, अच्छा क्वेश्चन बनाया है, बड़ा सिंपल है। देखो बेटा, ये कह रहा है कि ई कोलाई कोशिकाएं जो ग्लूकोज के माध्यम में ग्रो कर रही थी, ये कोई ग्लूकोज मीडियम है उसमें ये ई कोलाई ग्रो कर रही थी, तो ऑब्वियसली जब ग्लूकोज माध्यम मिलेगा तो लैक ओपेरोन ऑन नहीं होगा, उसको आवश्यकता ही नहीं है लैक ओपेरोन ऑन करने की। लेकिन अगर आप इसको यहां से ट्रांसफर कर दोगे ऐसे माध्यम में जहां पर केवल क्या है, लैक्टोज है सुक्रोज के रूप में, तो लैक्टोज अगर मिल गया और ग्लूकोज अनुपस्थित है तो ये कौन है बेटा, प्रेरक है। ये कौन है, प्रेरक, और प्रेरक की उपस्थिति में लैक ओपेरोन क्या हो जाएगा, ऑन हो जाएगा और ये वहां पर आराम से संवर्धन करना स्टार्ट कर देगा। तो देखो लैक ओपेरोन is repressed, गलत बात है, एक्टिवेट होगा, रिप्रेस नहीं होगा। Lac operon is induced, answer क्या हो जाएगा आपका, सेकंड हो जाएगा। E coli cell stop dividing, गलत बात है, स्टॉप डिवाइडिंग नहीं होंगी, डिवाइड करना तो स्टार्ट करेंगे। ऑल ओपेरोन आर इंड्यूस्ड नहीं होगा, सारे ओपेरोन इंड्यूस नहीं होंगे, केवल कौन सा, लैक ओपेरोन इंड्यूस होगा, तो answer second.
अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 49। देखो बड़ा सिंपल क्वेश्चन बना है, यदि लैक ऑपेरॉन का प्रमोटर क्रम उत्परिवर्तन जनक द्वारा उत्परिवर्तित हो, उत्परिवर्तित हो जाता है तो क्या होगा? बड़ा सिंपल है बेटा, लैक ऑपेरॉन ये रहा आपका लैक ऑपेरॉन, यहाँ पर है स्ट्रक्चरल जीन जेड वाई ए, यहाँ पर होता है प्रमोटर। अगर इस प्रमोटर में म्यूटेशन हो गया तो आरएनए पॉलीमरेज कभी भी बाइंड नहीं होगा, और नहीं होगा तो इसका कभी भी एक्सप्रेशन नहीं होगा। सिंपल कॉन्सेप्ट है। तो ऐसा अगर हो गया तो उसका इफेक्ट क्या होगा? लैक ऑपेरॉन परमानेंटली स्टॉप, हमेशा के लिए क्या हो जाएगा? स्टॉप हो जाएगा। आंसर क्या हो जाएगा आपका? Second. Okay, in eukaryotic gene regulation could be exerted. Eukaryote में जीन नियमन कितने स्तर पर हो सकता है? बिल्कुल एनसीईआरटी ने दिया है, चार स्तर दे रखे हैं। और उसमें देखो ऑप्शन में क्या कह दिया, ट्रांसलेशन बिल्कुल हो सकता है, स्प्लाइसिंग लेवल ओनली ये भी होगा, ट्रांसक्रिप्शन लेवल होगा, लेकिन ऑप्शन कौन सा सिलेक्ट करना है आपको? मोर देन वन ऑप्शन, इस तीनों लेवल पर हो सकता है। तो आंसर क्या हो जाएगा? Fourth. During expression of lac operon repressor protein is inactivated by the interaction with, जैसे लैक ऑपेरॉन का रिप्रेशन होना है, ऑफ अगर है लैक ऑपेरॉन तो उस समय होता क्या है बेटा? बिल्कुल सिंपल बात है, जो दमनकारी प्रोटीन होती है वो किसके द्वारा संदमित, दमनकारी प्रोटीन को संदमित कौन करेगा? लैक्टोज। इस कंडीशन में तो लैक ऑपेरॉन क्या हो जाएगा? ऑन हो जाएगा। लेकिन इसने पूछा क्या है, लैक ऑपेरॉन की अभिव्यक्ति के दौरान, तो अभिव्यक्ति जब होती है तो ऑब्वियसली अभिव्यक्ति बता दी, एक्सप्रेशन कब होगा? जब संरचनात्मक जीन एक्सप्रेस होंगे। वो कब होंगी? जब दमनकारी प्रोटीन को क्या करोगे आप? रिप्रेस करोगे, बोले तो उसको निष्क्रिय करोगे। वो कब होगी? लैक्टोज के साथ बंधित होने के बाद। तो बिल्कुल सिंपल सी बात है, इंटरेक्शन विद लैक्टोज, तभी तो लैक्टोज क्या है बेटा? इंड्यूसर है, लैक ऑपेरॉन का इंड्यूसर। तो आंसर क्या हो जाएगा? फर्स्ट। इसका डायग्राम भी आएगा आगे थोड़ी देर में देखना। Which of the following gene of lac operon constitutively express all the time? बड़ा सिंपल है, लैक ऑपेरॉन में कौन सी जीन होती है जो हमेशा एक्सप्रेस होती रहती है? वो है लैक आई जीन। इसका उत्पाद कौन है? लैक रिप्रेसर प्रोटीन, जो हमेशा बनता रहता है। Next, lac operon is responsible for, बड़ा सिंपल है, लैक ऑपेरॉन किसके लिए जिम्मेदार होता है? ये लैक्टोज का करवाएगा अपघटन, बोले तो जल अपघटन, तो क्या हो गया? कैटाबोलिज्म। लैक्टोज का क्या होगा? कैटाबोलिज्म। आंसर क्या होगा आपका? फर्स्ट हो जाएगा, लैक्टोज का अपचयन। ओके, अब ये कुछ स्टेटमेंट है, पहले उनको कंसिडर करो, उसके बाद में इनकी बात करते हैं। देखो सारे स्टेटमेंट मैं बता दूंगा साथ साथ ही। Expression of gene is regulated by metabolic, physiological and environmental condition, बिल्कुल सही बात है। जो जीन एक्सप्रेशन का रेगुलेशन है उनको ये तीनों कंडीशन क्या करती हैं? प्रभावित करती हैं। Development and differentiation of embryo in adult organism, तो जब एम्ब्रियो अडल्ट ऑर्गेनिज्म में डेवलप होता है तो वहां पर क्या होता है बेटा, जीन एक्सप्रेशन होगा, कोऑर्डिनेटेड वे में क्या होंगे, वो रेगुलेट किए जाएंगे और उनका क्या होगा, एक्सप्रेशन बोले तो अभिव्यक्ति। तो किसका रिजल्ट है वो, regulation of the expression of the several set of the gene. ये एनसीईआरटी का स्टेटमेंट है, बिल्कुल करेक्ट है। Gene in cell are expressed in perform a particular function और सेट ऑफ फंक्शन, बिल्कुल सही है। जो सेल है उसमें जो जीन है वो अभिव्यक्त क्यों होती है, ताकि एक पर्टिकुलर फंक्शन को क्या करें, वो परफॉर्म करवाएं। Jacob Monod were first to illustrate the transcriptionally regulated system in E coli, बिल्कुल सही बात है। सबसे पहले जो ई कोलाई था उसमें जो ओपेरोन वो किसने डिस्कवर किया था, जेकब और मोनाड ने। और जो आपका लैक ओपेरोन है वो ट्रांसक्रिप्शनली रेगुलेटेड है, वो क्या है, ट्रांसक्रिप्शनली रेगुलेटेड। तो ये भी स्टेटमेंट सही हो गया। तो सारे स्टेटमेंट क्या है, करेक्ट है। तो आंसर कौन सा होगा, देखो ए बी सी डी सही है, तो answer is fourth. Okay, which of the following nitrogenous bases derived from the purine. अभी बात की थी अपन ने बेटा, अच्छे क्वेश्चन है, देखो बार बार आपकी प्रैक्टिस भी हो रही है। प्यूरिन कौन सा इनमें बताना है सीधा, तो प्यूरिन का एग्जांपल है आपका एडिनिन, बाकी तीनों क्या है, पिरिमिडिन है। Which is the correct sequence of Hershey and Chase experiment. बात की थी अभी आपने हर्षे चेस एक्सपेरिमेंट में करेक्ट सीक्वेंस क्या, सबसे पहले क्या करवाएंगे, इन्फेक्शन, फिर ब्लेंडिंग और उसके बाद में सेंट्रीफ्यूगेशन। तो आप सेलेक्ट करो इन्फेक्शन, ब्लेंडिंग, सेंट्रीफ्यूगेशन, आंसर हो जाएगा सेकंड। गलत मिलान को चुनिए, बड़ा सिंपल हो गया। गलत इनमें कौन सा है, जेड जीन बीटा गैलेक्टोसाइडेज, ये तो बेटा सही मिलान है। वाई जीन परमिएज सही मिलान है। ए जीन ट्रांस एस्टाइलेज, ये भी सही बात है। Lac I gene activator protein नहीं, रिप्रेसर प्रोटीन, तो ये मिलान क्या हो गया, गलत हो गया। तो आंसर क्या हो जाएगा, फोर्थ। गलत कथन कौन सा है, बड़ा सिंपल क्वेश्चन है। During transcription adenine pair with uracil, बिल्कुल सही बात है। ट्रांसक्रिप्शन में एडेनिन के साथ कौन पेयरिंग करेगा, यूरेसिल। एयू बॉन्ड का फॉर्मेशन होता है, एयू के बीच में हाइड्रोजन बॉन्ड बनेंगे। Principle of competitive govern both the trends, अभी बात आई थी बेटा, दोनों में कौन सा रूल अप्लाई होगा, पूरकता का सिद्धांत, ये भी सही है। Rho protein initiate the transcription, rho protein तो टर्मिनेशन में सहायक होती है, इनिशिएशन में सहायक नहीं होगी। तो आपका इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन सा हो जाएगा, थर्ड हो जाएगा, आंसर हो जाएगा थर्ड। कौन से प्रक्रम में न्यूक्लिक अम्ल से न्यूक्लिक अम्ल का निर्माण होता है, बिल्कुल सिंपल है। रेप्लिकेशन में क्या होता है, डीएनए से डीएनए, ट्रांसक्रिप्शन में डीएनए से आरएनए, और न्यूक्लिक अम्ल से न्यूक्लिक अम्ल का क्या हो रहा है, निर्माण। तो रेप्लिकेशन ओनली, ट्रांसक्रिप्शन ओनली, तो आंसर सीधा करो आप बेटा फोर्थ। दोनों में क्या हो रहा है, न्यूक्लिक अम्ल से न्यूक्लिक अम्ल का निर्माण। लार्जेस्ट जीन इन ह्यूमन, ये थोड़े डेटा बेस्ड क्वेश्चन है बेटा, याद रखने पड़ेंगे। ह्यूमन में लार्जेस्ट जीन कौन सी होती है, डिस्ट्रोफिन जीन। स्मॉलेस्ट कौन सी होती है, यही देखो, ये स्मॉलेस्ट पूछे तो TDF, testis determining factor.
चारगाफ के नियम का क्वेश्चन है बेटा, बिल्कुल सिंपल है। चारगाफ के नियम के अकॉर्डिंग देख लो, प्यूरिन हमेशा पिरिमिडिन के बराबर रहेगा, ए और टी बराबर होते हैं, ग्वानिन और साइटोसिन का नंबर क्या होता है, बराबर होता है। ए जी क्या है, प्यूरिन है, टीसी कौन है, पिरिमिडिन है, उनका रेशियो क्या रहेगा, एक रहेगा। लेकिन A plus T G plus C के बराबर नहीं होता, ये जाति विशिष्ट होता है, अलग अलग जातियों में इसका रेशियो जो है वो चेंज होता है। तो ये आंसर हो जाएगा, ये चौथा जो है गलत हो गया। बड़ा सिंपल क्वेश्चन है, देखो बेटा एमआरएनए दिया है, इससे जो प्रोटीन बनेगी उसमें अमीनो एसिड का क्रम क्या होगा, तो आपको याद करना पड़ेगा। एयूजी मिथियोनिन को कूटलिखित करेगा, जीयूजी वेलिन को, यूजीजी ट्रिप्टोफेन को, एसीसी थ्रियोनिन को। तो आंसर सीधा ही हो गया इसका, फर्स्ट ही हो गया, मिथियोनिन, वेलिन, ट्रिप्टोफिन, ट्रिप्टोफेन तथा threonine. Okay, mutation in which purine is replaced by pyrimidine is known as, थोड़ा ये आपको याद रखने पड़ेंगे। अगर प्यूरिन प्यूरिन के द्वारा प्रतिस्थापित हो जाए या पिरिमिडिन पिरिमिडिन के द्वारा प्रतिस्थापित हो जाए, इसको बोलते हैं ट्रांजिशन। और अगर प्यूरिन और पिरिमिडिन एक दूसरे को प्रतिस्थापित कर दे, इसको बोलते हैं ट्रांसवर्जन। तो यहां पूछा गया है प्यूरिन रिप्लेस्ड बाय पिरिमिडिन, तो आंसर क्या होगा, ट्रांसवर्जन। यूकैरियोट में प्राथमिक अभिव्यक्त आपको सबको पता है एच एन आर एन ए होता है और उसको प्रोसेसिंग की रिक्वायरमेंट होती है। तो इसने क्या बोला, प्राइमरी ट्रांसक्रिप्शन यूकैरियोट रिक्वायर, किसकी आवश्यकता होती है, कैपिंग भी करवानी होगी, स्प्लाइसिंग भी करवानी होगी, टेलिंग जो है वो थ्री प्राइम होती है, ये फाइव प्राइम, तो ये नहीं होगा। तो आंसर क्या हो जाएगा बेटा, थर्ड हो जाएगा, first and second both. Which is incorrect option, गलत कथन का चुनाव कीजिए। Polycistronic gene are found in prokaryote, सही बात है। मोनोसिस्ट्रोनिक किसमें होती है, यूकैरियोट में, सही है। Intron found in both prokaryote eukaryote, ये गलत कथन हो गया। इंट्रॉन जो है यूकैरियोट में होते हैं, प्रोकैरियोट में इंट्रॉन नहीं पाए जाते। मोर देन वन ऑप्शन, इस पे नहीं जाएंगे, किस पे जाएंगे, थर्ड पे जाएंगे। तो आंसर कौन सा हो जाएगा, third. Spliceosomes are not present in, अच्छा क्वेश्चन है बेटा, स्प्लाइसियोसोम्स जो होते हैं आपको पता है ना, ये यूकैरियोट में पाए जाते हैं, क्योंकि स्प्लाइसिंग किसमें होती है, यूकैरियोट्स में। तो स्प्लाइसोसोम एब्सेंट किसमें होंगे, प्रोकैरियोट में। अब ढूंढो इसमें प्रोकैरियोट कौन है, एस्पेरेगस प्लांट है ये, एस्परजिलस फंगस है, एगेरेगस भी क्या है, फंगस है, एस एजोस्पाइरिलम क्या है, प्रोकैरियोट। आंसर हो जाएगा थर्ड। नेक्स्ट, ये आ गया आपका लैक ऑपेरॉन का डायग्राम, बड़ा सिंपल पूछा है इसने, आपको बताना है ए कौन है यहाँ पर, किसको पहचानना है, ए को पहचानना है। ये लो इधर कर देते हैं इसको।
तो डायग्राम देखो बेटा, डायग्राम को मैं एक्सप्लेन भी कर देता हूं। लैक ओपेरॉन की स्ट्रक्चर है आपके सामने। यहाँ पर ए जो है वो कौन होगा? लैक्टोज होगा। प्रेरक आ गया ना, लैक्टोज इस दमनकारी प्रोटीन को क्या कर देगा? निष्क्रिय कर देगा। निष्क्रिय होते ही ऑपरेटर फ्री हो जाएगा और यहाँ इसका ट्रांसक्रिप्शन प्रारंभ हो जाएगा। तो ये लैक ओपेरॉन में जो कौन से केस को दिखा रहा है, लैक ओपेरॉन क्या हो गया? ऑन हो गया। और ऑन कब होगा? प्रेरक की उपस्थिति में। यहाँ पर ए कौन है? यहाँ पर ए है प्रेरक, बोले तो लैक्टोज। आंसर क्या हो जाएगा? फर्स्ट हो जाएगा। चले next, enzyme peptidyl transferase of prokaryotes found in. बड़ा सिंपल है बेटा, प्रोकैरियोट की बात कर रहा है, प्रोकैरियोट के अंदर राइबोसोम कौन सा होता है? सेवेंटी एस, ये फिफ्टी एस और ये थर्टी एस सब यूनिट। और एंजाइम पेप्टिडाइल ट्रांसफरेज कौन होता है? राइबोजाइम। राइबोजाइम किसमें होता है? बड़ी वाली उपइकाई में। कौन होता है? Twenty three S R R N A. Answer सीधा करो, पचास एस सब यूनिट। यूकैरियोट में जीन में कोडिंग अनुक्रम कहलाते हैं। कोडिंग अनुक्रम कौन होते हैं बेटा? एक्सोन होते हैं। नॉन कोडिंग कौन होते हैं? इंट्रोन होते हैं। तो आपको किस आंसर पे जाना होगा? एक्सोन। यूकैरियोट में आरएनए पॉलीमरेज थर्ड किसे अनुलेखित करता है? बिल्कुल इंपॉर्टेंट है, पक्का क्वेश्चन आता है यहाँ पर। आरएनए पॉलीमरेज यूकैरियोट में तीन प्रकार के होते हैं, first, second and RNA polymerase third. First जो है वो बनाता है बेटा आर आरएनए। कौन कौन से आर आरएनए? अट्ठाईस एस, फाइव पॉइंट एट एस और अठारह एस। सेकंड कौन बनाएगा बेटा? H N, H N R N A, जो बाद में एमआरएनए में बदल जाएगा। और थर्ड जो है वो बनाता है टी आरएनए, और साथ में अपवाद है फाइव एस आर आरएनए तथा S N R R N A. अब ये याद होना चाहिए आपको, कोई भी कितने भी क्वेश्चन डिजाइन कर दो इस पे। तो थर्ड की बात की है तो सीधा आंसर क्या होगा? थर्ड में देख लो, एस एन हो गया, फाइव एस हो गया, ये रहा five S, T R N A भी दे रखा है, तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? फोर्थ। आंसर क्या होगा इसका? Fourth, second and third both. Okay. Prokaryote में कौन सा अनुलेखन के दौरान प्रारंभनकारी कारक होता है? याद रखना है, प्रारंभनकारी कौन होता है? सिग्मा। और जो टर्मिनेशन में सहायक होता है वो कौन होता है? रो। तो प्रारंभनकारी में सीधे किस पे जाओगे बेटा? सिग्मा फैक्टर पे कर लोगे। कौन सा एचएनआरएनए के बारे में गलत है? एचएनआरएनए के बारे में देखते हैं कौन गलत है। प्रीकर्सर ऑफ एमआरएनए, सही बात है बेटा, एमआरएनए का क्या है? ये पूर्ववर्ती होता है। ट्रांसलेशनली इनएक्टिव, सही है, एचएनआरएनए का ट्रांसलेशन नहीं होता क्योंकि उसमें इंट्रॉन पाए जाते हैं। Not require processing to become active, गलत हो गया। इसको एक्टिव होने के लिए प्रोसेसिंग की रिक्वायरमेंट होती है, कैपिंग करवानी होगी, स्प्लाइसिंग, टेलिंग, तब जाके ये एमआरएनए में कन्वर्ट होगा और ट्रांसलेशन के लिए जाएगा। कंसिस्ट बोथ एक्सोन इंट्रॉन, सही बात है। तो आपको आंसर क्या करना है? इनकरेक्ट कौन सा है? थर्ड वाला है।
कौन सा रोध प्रकूट है? स्टॉप कोडोन, बेटा सबको पता है स्टॉप कोडोन कौन से होते हैं, याद करो U A A, U A G और यू जी ए। और कोडोन जो है उनकी पोलरिटी क्या होती है बेटा, जब भी अपन बोलते हैं तो five prime to three prime direction में इनको पढ़ा जाता है। अब देखो यहां पर इन तीनों में एक कोई मिल, मिलेगा आपको, ए यू जी, ये नहीं होगा, ये तो इनिशिएशन कोडोन है। दूसरे पे आओ यू ए जी, ये यू ए जी देखो बेटा पढ़ने की दिशा five prime to three prime, क्या है ये? ये है जी ए यू। कौन है? G A U, five prime to three prime, तो ये स्टॉप कोडोन नहीं है। ये देखो ये थर्ड वाला, इसको पढ़ो five prime to three prime, क्या है ये? यू जी ए, और यही कौन है? स्टॉप कोडोन, ये भी स्टॉप कोडोन नहीं होगा। देखो फाइव टू थ्री रीड करना होगा ना आपको, U G A, U G A, और ये कौन है? स्टॉप कोडोन यू जी ए। तो आंसर कौन सा हो जाएगा आपका? थर्ड। यूजीजी किसे उल्लेखित करता है? ये इसलिए क्वेश्चन डाला गया है कि कोई भरोसा नहीं है बेटा, पूछ सकते हैं कि कौन सा कोडोन कौन से अमीनो एसिड को उल्लेखित करता है, क्योंकि एनसीईआरटी में दिया है तो उनको कोशिश करना याद करने की। तो यूजीजी किसको उल्लेखित करता है? सीधा याद करने का ट्रिप्टोफेन को। ओके, गलत को चुनिए। Cytosine is common in both DNA RNA, सही बात है, थोड़ी देर पहले भी बात की थी अपन ने। Thymine is chemically five methyl uracil, thymine जो है वो फाइव मिथाइल यूरेसिल होता है, यूरेसिल पे फाइव नंबर पे मिथाइल ग्रुप जोड़ दो, क्या हो जाएगा? Thymine. Purine found in both DNA and RNA, बिल्कुल सही है, प्यूरिन में एडेनिन ग्वानिन होते हैं, दोनों किसमें होते हैं? डीएनए आरएनए में कॉमन होते हैं। Nucleoside can not be hydrolysed, गलत हो गया, न्यूक्लियोसाइड का जल अपघटन संभव है बेटा, क्योंकि न्यूक्लियोसाइड किसका बना होता है? शुगर और नाइट्रोजनस बेस, और उनके मध्य कौन सा बॉन्ड होता है? ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड, जिसका क्या होता है? जल अपघटन। और इसने बोला है नहीं हो सकता, तो गलत हो गया, आंसर हो जाएगा fourth. Aminoacylation of tRNA is essential for, aminoacylation कब होता है? जब ट्रांसलेशन होता है, और ट्रांसलेशन में क्या किया जाता है? पेप्टाइड बॉन्ड का फॉर्मेशन, तो सीधा बोलो peptide bond formation. Okay, next, यदि एक समष्टि में उच्च आवृत्ति पर वंशागत उत्परिवर्तन होते हैं, पता है बेटा जो म्यूटेशन होगा और म्यूटेशन के कारण जो वेरिएशंस आएंगे उन्हीं को तो बोलते हैं अपन DNA polymorphism, DNA fingerprinting, human genome project, वहां से क्वेश्चन बनाया है डीएनए पॉलीमॉर्फिज्म। गलत को चुनिए, कुछ साइंटिस्ट के नाम है, Hargobind Khorana discovery of codon, बिल्कुल सही है। जॉर्ज गैमो ने कोडोन का कॉन्सेप्ट दिया था सबसे पहले, सही है। सेंगर ने amino acid sequencing method develop किया था, सही है। निरेनबर्ग डीएनए सीक्वेंसिंग, निरेनबर्ग ने डीएनए सीक्वेंसिंग मेथड डेवलप नहीं किया था, वो किसने किया था? एफ सेंगर ने। तो आपको गलत मिलान कौन सा चुनना है? चौथा सही हो जाएगा।
कौन सा एंजाइम यूकैरियोट में नहीं पाया जाता? यूकैरियोट में कौन सा नहीं होता बेटा? देखो रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज ये केवल किसमें पाया जाता है? रेट्रोवायरसेज में, तो यूकैरियोट में नहीं है ये। रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस पाए जाते हैं प्रोकैरियोट्स में, किसमें? प्रोकैरियोट्स में। डीएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज मिलेगा, तो यहाँ आंसर क्या हो जाएगा बेटा आपका? फोर्थ, एक व दो दोनों, ये यूकैरियोट में नहीं पाए जाते। Inducer of lac operon is, lac operon का इंड्यूसर आ चुका है, अभी कॉन्सेप्ट बताया था मैंने, कौन होगा? लैक्टोज होता है, लेकिन यहाँ लैक्टोज नहीं है तो aloe lactose, lactose aloe lactose एक दूसरे के क्या होते हैं बेटा? आइसोमर होते हैं, तो ये हो जाएगा एलो लैक्टोज। अब यहाँ कुछ प्रक्रम दिए हैं आपको, क्रम कि उनमें प्रक्रमों में उनका परफॉर्म कहाँ होते हैं, न्यूक्लियस में होते हैं, साइटोप्लाज्म में होते हैं, तो बोलो splicing, replication, transcription, translation, amino acylation of tRNA, इनमें से कितने हैं जो न्यूक्लियस में होते हैं? तो आप बताओ बेटा, स्प्लाइसिंग न्यूक्लियस में होगी, रेप्लिकेशन भी न्यूक्लियस में होता है, ट्रांसक्रिप्शन किसमें होगा? न्यूक्लियस में होगा, ट्रांसलेशन कोशिका द्रव्य में होता है, एमिनो एसाइलेशन किसमें होता है? टीआरएनए, ये भी कोशिका द्रव्य में। How many process occurs in nucleus, तो न्यूक्लियस में तीनों प्रोसेस संभव है, तो आंसर क्या हो जाएगा? तीन। तो आपको आंसर फर्स्ट पे जाना होगा। ड्यूरिंग फाइव प्राइम कैपिंग, तो जब फाइव प्राइम कैपिंग की जाती है तो क्या जोड़ा जाता है? एक असामान्य न्यूक्लियोटाइड जोड़ा जाता है, जो कौन है? ग्वानोसिन ट्राइफॉस्फेट, और उस पर मिथाइल ग्रुप जुड़ा होता है तो इसको बोलते हैं मिथाइल ग्वानोसिन ट्राइफॉस्फेट। आंसर क्या हो जाएगा आपका? थर्ड हो जाएगा। कौन सा कोडोन जीयूसी के समान सूचना को कूटलेखित करता है बेटा? सिंपल है, जीयूसी वैलिन को कूटलेखित करता है, और जीयूसी के समान कौन सा होगा? देखो बेटा, GUC, GUA, GUG, GUU, ये सारे क्या हैं? डिजनरेट कोडोन है। तो इसमें छाटो कौन सा है? जीयूए, ये आ गया ना जीयूए, तो जीयूए भी किसको उल्लिखित करेगा? वैलिन को। तो दोनों क्या हो गए? समान हो गए। आंसर क्या हो जाएगा? सेकंड। द्विरज्जु के डीएनए में दो क्षारयुग्मों के मध्य की दूरी कितनी होती है? ये कॉन्सेप्ट पहले भी आया था बेटा, कितनी होती है बताया था? 3.4 एंगस्ट्रॉन। आंसर हो जाएगा फोर्थ। ये डेटा बेस्ड है, क्वेश्चन आते रहते हैं ऐसे। कौन सा डीएनए आरएनए में सामान्य है? डीएनए आरएनए दोनों में सामान्य कौन है बेटा? राइबोस शुगर नहीं होगी, डीऑक्सीराइबोस सामान्य नहीं है, यूरेसिल सामान्य नहीं है, फॉस्फेट समूह जो है दोनों में पाया जाता है। तो आंसर हो जाएगा फोर्थ। लैक ओपेरॉन में सबको पता है बेटा, लैक ओपेरॉन में जो स्ट्रक्चरल जीन है उनका सही क्रम क्या है? जेड वाई ए। तो आंसर क्या होगा आपका? अच्छा, इसमें क्रम नहीं पूछा। परमिएज तथा ट्रांसएसिटाइलेज कोडेड बाई, परमिएज कौन कोड करता है? वाई जीन करेगी। ट्रांसएसिटाइलेज कौन कोड करेगा? ए करेगा। तो देख लो वाई ए, क्रम से क्या होगा? वाई और ए। तो आंसर क्या हो जाना चाहिए आप बताओ? सेकंड।
अनुलेखन के दौरान डीएनए कुंडलिनी का अनुकुंडलन किसके द्वारा होता है? बिल्कुल सिंपल है, कौन करेगा अनुलेखन के दौरान दोनों रज्जुओं का अलग कौन करता है? आरएनए पॉलीमरेज। ये रहा आपका आरएनए पॉलीमरेज। लेकिन रेप्लिकेशन में कौन करता है बेटा? हेलिकेज करता है, और ट्रांसक्रिप्शन में आरएनए पॉलीमरेज। फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड की दिशा क्या होती है? याद रखना बेटा, थ्री प्राइम टू फाइव प्राइम होती है हमेशा। क्या रहेगी? Three prime to five prime. Second, histone protein होती है, हिस्टोन प्रोटीन जो है वो क्षारीय प्रोटीन होती है, धन आवेशित प्रोटीन होती है। तो आंसर क्या होगा? क्षारीय भी है, धन आवेशित भी है, तो फोर्थ करो, वन एंड टू, आंसर हो जाएगा फोर्थ। अनुलेखन तथा अनुवादन किसमें युग्मित हो सकते हैं? बड़ा इंपॉर्टेंट है। ट्रांसक्रिप्शन ट्रांसलेशन किसमें कपल्ड होते हैं? प्रोकैरियोट में कपल्ड होते हैं, क्योंकि प्रोकैरियोट के अंदर केंद्रक और कोशिका द्रव्य में विभेदन नहीं होता। प्रोकैरियोट के अंदर जो प्राइमरी ट्रांसक्रिप्ट होता है वो होता है एमआरएनए, उसको एक्टिव होने के लिए संसाधन की आवश्यकता नहीं होती, तो वहां क्या होंगे? कपल्ड होंगे। अब आपको प्रोकैरियोट को चुनना है, इसमें प्रोकैरियोट कौन है? ये प्रोकैरियोट है, इस पर लेना कौन है? साइनो बैक्टीरिया। और ये क्या है? यूकैरियोट, यूकैरियोट, यूकैरियोट। आंसर हो जाएगा फर्स्ट। किसकी उपस्थिति के कारण डीएनए आरएनए से अधिक सक्रिय तथा कम स्थायी होता है? मेन क्या है, किसकी उपस्थिति के कारण आरएनए ज्यादा सक्रिय और कम स्थायी है, उसका भी बताया था, कॉन्सेप्ट आया था, second prime OH group. Which is incorrect about the character of B DNA. B DNA देखो, डीएनए के सारे कॉन्सेप्ट आ गए, डबल हेलिक्स मॉडल के सारे क्वेश्चन अपने डिजाइन कर लिए हैं। डायमीटर टू नैनोमीटर, बिल्कुल सही बात है, टू नैनोमीटर बोल दो या ट्वेंटी एंगस्ट्रॉन। राइट हैंडेड होता है, एक टर्न में कितने बेस, दस बेस पेयर होते हैं बेटा, लेकिन इसने बोल दिया बीस बेस, तो सही बात है, कितने ट्वेंटी बेस और ten base pair. Length of turn कितनी होती है? चौंतीस एंगस्ट्रॉन या फिर थ्री पॉइंट फोर नैनोमीटर, इसने गलत कर दिया ये, तो आंसर क्या हो जाएगा? फोर्थ। कौन सा क्रम एमआरएनए से पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला निर्माण में सहायक होता है? जब एमआरएनए से आपको पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला बनानी है, इसका मतलब प्रोटीन संश्लेषण, बोले तो ट्रांसलेशन, तो आंसर सीधा यहां जाएगा ओनली ट्रांसलेशन। एमआरएनए में यूटीआर कहां पाए जाते हैं? सबको पता है बेटा, ये एमआरएनए फाइव प्राइम थ्री प्राइम, यहां पर क्या होगा? एयूजी, यहां पर होता है स्टॉप कोडोन यूएए, और यूटीआर कहां होते हैं? यहां इनिशिएशन कोडोन से पहले और स्टॉप कोडोन के बाद। इसका मतलब दोनों सिरों पर क्या होते हैं? यूटीआर पाए जाते हैं। तो आंसर बताओ फाइव प्राइम एंड और थ्री प्राइम एंड दोनों पर मिलेंगे। एटीपी किसमें आवश्यक है? तो ये प्रोसेस देखो, टीआरएनए की चार्जिंग एटीपी की आवश्यकता होती है। अनवाइंडिंग ऑफ डीएसडीएनए, हेलिकेज जब भी काम करेगा एटीपी का उपयोग करेगा, तो आंसर करो सीधा बेटा थर्ड।
आनुवंशिक प्रकूट के संदर्भ में विषम को चुनिए। डीजनरेट होते हैं, सही बात है। नियरली यूनिवर्सल, लगभग सार्वभौमिक है, सही बात है। विशिष्ट होते हैं लेकिन ये एम्बिगुअस नहीं होते। आंसर क्या हो जाएगा? Fourth. Lac operon is the example of, lac operon याद रखना बेटा इंड्यूसिबल ओपेरॉन का एग्जांपल है, क्योंकि वो नॉर्मल कंडीशन में क्या होता है, ऑफ होता है, और बाद में प्रेरक की उपस्थिति में क्या होता है, वो इंड्यूस किया जाता है और ऑन होता है। तो क्या है ये इंड्यूसिबल, सॉरी ये इंड्यूसिबल बोले तो आंसर कौन सा होगा? सेकंड। ये लिख रखा है ना यहाँ पर, इंड्यूसिबल ओपेरॉन बोले तो प्रेरक कार्य होता है ओपेरॉन। कौन सा अनुवादन में आवश्यक नहीं है? ट्रांसलेशन में कौन आवश्यक नहीं है बेटा? एमिनो एसाइल सिंथेटेज जरूरी है, काम आएगा चार्जिंग में। राइबोजाइम भी पेप्टाइड बॉन्ड फॉर्मेशन में हेल्प करता है। यूटीआर एमआरएनए में पाए जाते हैं। ओरी साइट जो है ट्रांसलेशन में सहायक नहीं होती है, रेप्लिकेशन में सहायक होती है। आंसर करो फोर्थ। नेक्स्ट, कौन सा नाइट्रोजन युक्त नहीं है? भैया डीएनए में नाइट्रोजन होता है, आरएनए में भी नाइट्रोजन होता है, बेस होते हैं ना। काइटिन, नाग, N A G, N acetyl glucose amine, nitrogen होता है, लेकिन स्टार्च जो है वो ग्लूकोज का बहुलक होती है और ग्लूकोज में नाइट्रोजन नहीं होता। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? फोर्थ हो जाएगा। सिक्स अमीनो प्यूरिन है, ये जो आपके नाइट्रोजनस बेसेस हैं बेटा उनके डायग्राम आपको याद करने पड़ेंगे, केमिकल स्ट्रक्चर याद करने पड़ेंगे, उनके केमिकल नेम याद रखने पड़ेंगे, तो ऐसे सारे क्वेश्चन आपको याद करने पड़ेंगे। सिक्स अमीनो प्यूरिन होता है बेटा एडिनिन, कौन होता है? एडिनिन। आंसर हो जाएगा सेकंड। तो ये आपके देखो हंड्रेड क्वेश्चन पूरे हो गए, पूरा एनसीईआरटी बेस्ड था, लेकिन फिर भी पूरे चैप्टर को आपको ऐसे रिवाइज करना है कि कोई भी स्टेटमेंट, कोई भी लाइन, कोई भी वर्ड छूट ना जाए, क्योंकि क्वेश्चन का कोई भरोसा नहीं है बेटा कौन सा स्टेटमेंट आपके सामने क्वेश्चन के रूप में आ जाए। Okay, all the best.
Hello student, स्वागत CLC के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। Bio-Chem डीटीएस का पेपर नंबर 17 जो है उसके मेटलर्जी के पार्ट का मैं यहाँ सॉल्यूशन करने जा रहा हूँ। पेपर फुली एनसीईआरटी बेस्ड है, थ्योरेटिकल क्वेश्चंस भी हैं, एलिंगम डायग्राम से भी क्वेश्चंस भी हैं। तो होपफुली आप पेपर को आपका स्कोर अच्छा रहा होगा, आपने अच्छे से किया होगा। फिर भी अगर कहीं आपको मिस्टेक लगती है तो सॉल्यूशंस को देखें और कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि पेपर आपको कैसा लगा। स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है, when copper ore is mixed with silica in reverberatory furnace, copper matte is produced, the copper matte contain. आपसे क्वेश्चन में सिंपल सी चीज पूछी है कि कॉपर मेट में क्या-क्या प्रेजेंट होता है। तो you know copper met में Cu2S होता है एंड FeS, ये कॉपर मेट का फॉर्मूला है। Cu2S and FeS ये कॉपर मेट का फॉर्मूला है। तो यहाँ जो ऑप्शन दिया है उसके अकॉर्डिंग अगर देखें तो इसमें कॉपर प्लस वन में है, और इसमें आयरन जो है वो प्लस टू में है। मतलब कॉपर का सल्फाइड और आयरन का सल्फाइड, जहाँ कॉपर का सल्फाइड प्लस वन में है, आयरन का सल्फाइड सेकंड में है। ऐसा ऑप्शन हम अगर चेक करेंगे तो हमारे पास थर्ड ऑप्शन आएगा, तो इसका मतलब थर्ड is correct answer. ठीक है, सिंपल सा क्वेश्चन है कॉपर की मेटलर्जी से। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। यहां बोला which of the following reaction is an example of auto reduction. Self reduction या ऑटो रिडक्शन का एग्जांपल कौन सा है? तो फर्स्ट रिएक्शन को देखें तो ये तो कार्बन मोनोऑक्साइड से हमने रिडक्शन करवाया है आयरन का, तो ये तो नहीं है। दूसरे में सी you two O का क्यूप्रस ऑक्साइड का रिडक्शन करवाया कार्बन से, तो ये भी नहीं है। फिर थर्ड की बात करें कॉपर एक्वस और एफी आयरन, तो यहाँ तो ये इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज बेस्ड रिएक्शन हुई है, इलेक्ट्रॉन डिस्प्लेसमेंट मेथड से हुआ है। कॉपर का रिडक्शन किया है आयरन ने, क्योंकि इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में आयरन ऊपर आता है। बट इसको देखें तो यहाँ सी you two O और एस माइनस टू, जिसमें एस माइनस टू जो है ना वो रिड्यूसिंग एजेंट का काम करेगा और इस ऑप्शन को हटा देगा, तो ये सेल्फ रिडक्शन का एग्जांपल है, वो है fourth. Next, zone refining is based on the principle. Zone refining method क्या है, वो उसका प्रिंसिपल क्या है? हाई प्योरिटी का अगर हमें एलिमेंट या मेटल अगर ऑब्टेन करना है तो इस मेथड को हम यूज में लेते हैं। तो यहाँ देखें ऑप्शन को देखें, impurities of low boiling point metal can be separated by distillation, तो डिस्टिलेशन मेथड हुआ, ये तो नहीं हुआ। Impurities are more soluble in molten metal than in solid metal, ये प्रिंसिपल है किसका, जोन रिफाइनिंग मेथड का, कि इंप्योरिटीज जो है वो मेल्टन मेटल में सॉलिड मेटल के कंपैरिजन में ज्यादा सोल्यूबल होती है। तो आंसर सेकंड जाने वाला है। Different component of a mixture are different absorbed on adsorbent, this is chromatography, ये क्रोमेटोग्राफी है, column chromatography. Vapour volatile compound can be decompose in pure metal, तो ये वान आर्कल मेथड है। तो यहाँ पे उस जोन रिफाइनिंग का जो प्रिंसिपल है वो है सेकंड, तो second is correct answer. Next, the rocky and siliceous matter associated with an ore is called. मतलब मिट्टी, कंकड़, पत्थर, अगर ये इंप्योरिटीज है ओर में तो उनको क्या बोलते हैं? तो सबको पता है, उनको मैट्रिक्स बोलते हैं, गैंग बोलते हैं, इंप्योरिटीज बोलते हैं। तो इसका आंसर वेरी सिंपल, एनसीईआरटी की बुक की लैंग्वेज है, मैट्रिक्स और गैंग उनको बोला जाता है। Next, the process of removing lighter gangue particle by washing in a current of water is called. Lighter particle है उनको हम वाटर से रिमूव करते हैं, वाटर का स्प्रे करवाते हैं तो वो लाइटर पार्टिकल वाटर के साथ बह जाते हैं। तो इस मेथड को हाइड्रोलिक वॉशिंग भी बोलते हैं, या फिर इसी मेथड का दूसरा नाम है लेविगेशन। तो लेविगेशन अपने पास ऑप्शन में है, तो this is first is correct answer. Next, Gravity separation method is based upon, gravity separation मतलब मेटल की डेंसिटी ज्यादा होती है, जबकि मिट्टी, कंकड़, पत्थर या रॉकी सिलिकेस इंप्यूरिटीज है उनकी डेंसिटी कम होती है, तो उसे हम ग्रेविटी सेपरेशन से सेपरेट कर सकते हैं। मतलब difference between density of impurities and ore particle के बेस पे ये प्रिंसिपल बेस्ड है। तो यहाँ पे ऐसा हमारे पास है कि difference in density of particle and impurities, तो आंसर जाएगा वो जाएगा second. Next, in the froth flotation process for the purification of mineral the particles float because, मतलब पहले वाले जितने भी क्वेश्चन है वो कंसंट्रेट बेस है, जितने पॉसिबल क्वेश्चन है वो सब बनाए मैंने। तो यहाँ बोला है फ्रोथ फ्लोटेशन प्रोसेस है, वो पार्टिकल जो है वो फ्लोट होते हैं, तो क्यों होते हैं? तो ये हमें पता है कि इस फ्रोथ फ्लोटेशन प्रोसेस का जो प्रिंसिपल है वो ये है कि जो और पार्टिकल है वो वेटेड बाय ऑयल, जबकि इंप्यूरिटीज वेटेड बाय वाटर। तो फ्लोट होते हैं क्योंकि वो ऑयल से वेटेड होते हैं। तो ऐसा ऑप्शन अपने पास है, their surface frequently wetted by oil, उनकी सरफेस ऑयल से वेटेड होती है। Next, an ore of tin containing FeCr2O4 is concentrated by, तो टिन का ओर जो है वो हम लेते हैं SnO2, और इसमें इंप्यूरिटीज हमने डाली है FeCr2O4 की, आयरन क्रोमेट की। तो यहां पे, यहां Sn plus four में है जो कि पैरामैग्नेटिक है, सॉरी जो कि डायामैग्नेटिक है। यहां आयरन जो है वो Fe plus two में है जो पैरामैग्नेटिक है। तो डायामैग्नेटिक और पैरामैग्नेटिक और पार्टिकल डायामैग्नेटिक है, इंप्यूरिटीज पैरामैग्नेटिक है। इनको सेपरेट करने का जो मेथड है वो आपको पता है, वो है मैग्नेटिक सेपरेशन। तो आंसर जो जाएगा वो जाएगा first. Clear. Next, the process of heating ore in air to remove sulphur. हम बात करते हैं कि मेटल ओर को ऑक्साइड में कन्वर्ट करने की बारी आती है तो हम दो प्रोसेस लेते हैं, एक कैल्सिनेशन लेते हैं, दूसरा रोस्टिंग लेते हैं। तो रोस्टिंग में हम और पार्टिकल को in presence of air heat करते हैं, कैल्सिनेशन में विदाउट एयर हीट करते हैं। तो सल्फर को रिमूव करना है, heating an ore in air to remove sulphur. तो यहाँ पे हम प्रोसेस यूज में लेते हैं रोस्टिंग। जैसे फॉर एग्जांपल जैसे पीबीएस को एयर की प्रेजेंस में अगर हम हीट करेंगे तो ये कन्वर्ट होगा पीबीओ में और कुछ पार्ट जाएगा पीबीएसओ फोर में। तो ऑक्सीडाइज हो गया सल्फर, यहां से देखो इस प्रोसेस में सल्फर रिमूव हो गया, SO2 form में सल्फर बाहर हो जाता है। इस प्रोसेस का नाम है रोस्टिंग।
नेक्स्ट, ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। Which one of the following reaction is an example of calcination process. Calcination में हम और पार्टिकल को डायरेक्टली हीट करते हैं इन एब्सेंस ऑफ एयर, ठीक है। किन के लिए होती है? कार्बोनेट के लिए होती है, हाइड्रोक्साइड के लिए होती है, हाइड्रेटेड मेटल ऑक्साइड के लिए होती है, जिसमें वाटर जो है वो वेपराइज हो जाता है। तो यहाँ पे डिकम्पोज होगा, ये वाली प्रोसेस है, इसमें ऑक्सीडेशन हुआ है एजी का, तो एयर हमने डाल दी है यहाँ, तो जिंक जेडएनओ में गया है, जेडएनएस ये वाली जो प्रोसेस है वो रोस्टिंग है, ये रोस्टिंग प्रोसेस है। और इसकी बात करें ना, MgCO3 carbonate है, मैग्नेसाइट इसका नाम है, मैग्नेसाइट इसका नाम है। तो ये जो फोर्थ ऑप्शन है ना वो एग्जाम्पल है कैल्सिनेशन प्रोसेस का। Okay, next, roasting is not carried out in case of, कि रोस्टिंग कब की जाती है? सल्फाइड ओर के लिए हम रोस्टिंग करते हैं, रोस्टिंग करते हैं सल्फाइड ओर के लिए। तो galena PbS, iron pyrites FeS2, cerussite PbCO3 और कॉपर ग्लांस Cu2S। तो ये भी सल्फाइड ओर है, ये भी सल्फाइड ओर है, ये भी सल्फाइड ओर है। सल्फाइड ओर के लिए हम रोस्टिंग करते हैं। बाकी इसके लिए सेरुसाइट जो कार्बोनेट ओर है, इसके लिए हम कैल्सिनेशन प्रोसेस यूज में लेते हैं। कौन सी? कैल्सिनेशन प्रोसेस यूज में लेते हैं। तो आंसर जाएगा फोर्थ। इसकी, इस केस में रोस्टिंग नहीं होगी। Next, slag is product of, देखो इंप्यूरिटीज का मेल्टिंग पॉइंट बहुत हाई होता है, इंप्यूरिटीज का मेल्टिंग पॉइंट बहुत हाई होता है, तो हम उसमें फ्लक्स मिलाते हैं। फ्लक्स जो है वो एसिडिक भी हो सकता है और बेसिक भी हो सकता है। फ्लक्स है वो एसिडिक भी हो सकता है, बेसिक भी हो सकता है। On the basis of impurities, अगर आपकी इंप्यूरिटीज, इंप्यूरिटीज वो बेसिक नेचर की है, बेसिक नेचर की है, और इंप्यूरिटीज जब एसिडिक नेचर की है, इंप्यूरिटीज एसिडिक नेचर की है, तब हम बेसिक फ्लक्स मिलाते हैं। और इन दोनों में ही जो प्रोडक्ट बनता है उसको हम बोलते हैं स्लेग। क्या बोलते हैं? स्लेग बोलते हैं। तो यहां slag is product of, slag किसका प्रोडक्ट है? तो इंप्यूरिटीज, जैसे मान लो CaO की इंप्यूरिटीज है, मान लो लाइम की इंप्यूरिटीज है, लाइम है और इसकी इंप्यूरिटीज है, तो इसमें हम मिक्स करेंगे SiO2 silica as a flux, क्योंकि ये बेसिक है तो हमें फ्लक्स लेना पड़ेगा एसिडिक, और ये जो रिएक्ट करके, यह रिएक्ट करके बनाएँगे वो बनाएँगे CaSiO3, जिसका लो मेल्टिंग पॉइंट होगा। क्या होगा? लो मेल्टिंग पॉइंट होगा, और इसको हम बोलते हैं स्लेग। तो ये बोल रहा है स्लेग किसका प्रोडक्ट है, तो स्लेग फ्लक्स और इंप्यूरिटीज का प्रोडक्ट है। आंसर जाएगा थर्ड। नेक्स्ट, इसी कंसेप्ट पे क्वेश्चन है, an ore after levigation, levigation concentrated method है, हाइड्रोलिक, हाइड्रोलिक वॉशिंग भी इसको बोला जाता है। Is found to have basic impurities, मतलब उसमें बेसिक इंप्यूरिटीज है। Which of the following can be used flux during smelting, उसमें कौन सा फ्लक्स यूज में लेंगे? तो देखो बेसिक इंप्यूरिटीज है तो हमें एसिडिक फ्लक्स लेना पड़ेगा, तो ये तो फ्लक्स के रूप में काम में नहीं आता एसिड, ये वाला सॉल्ट है SiO2 जो है ना वो हम यूज में ले सकते हैं एज ए फ्लक्स, क्योंकि ये एसिडिक ऑक्साइड है, इसमें ये बेसिक और एसिडिक दोनों आ गए तो ये वाला यूज में नहीं लेंगे, तो आंसर जाएगा third. Next, among the following statement the incorrect one, कि कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है? तो देखो calamine and siderite are carbonate और सही बात है, सीडेराइट बोलते हैं FeCO3 को और कैलेमाइन बोलते हैं ZnCO3 के, तो दोनों ही कार्बोनेट और है। अर्जेंटाइट बोलते हैं Ag2S को और क्यूप्राइट बोलते हैं Cu2O को, तो क्या आर ऑक्साइड ना, अर्जेंटाइट सल्फाइड है, तो सेकंड आंसर सही नहीं है। जिंक ब्लेंड बोलते हैं ZnS को और आयरन पायरिटीज बोलते हैं FeS2 को, तो ये सल्फाइड और है, ये सही है। मेलेकाइट, मेलेकाइट CuCO3 dot CuOH का होल ट्वाइज, और एजुराइट जो है two CuCO3 dot CuOH का होल ट्वाइज। एजुराइट जो होता है वो ब्लू कलर का होता है और मेलेकाइट जो होता है वो ग्रीन कलर का होता है, तो ये कॉपर के ओर है दोनों, ये बात भी सही है। हमें पूछा है कि इनकरेक्ट कौन सा है, तो सेकंड is incorrect. ये ध्यान रखना, और के बेस पे एग्जाम में JEE मेन में भी बहुत पूछे गए हैं, उसी के आधार पर क्वेश्चन मैंने बनाया है, ऐसे क्वेश्चन पे आप बहुत ज्यादा फोकस रखोगे। Next, electrolytic reduction method is used in the extraction of, electrolytic extraction करते हैं तो इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन किसके लिए करते हैं? S block metal and aluminium, more electropositive metal के लिए इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन यूज में लेते हैं, तो हाईली इलेक्ट्रोपोजिटिव एलिमेंट आंसर जाएगा वो जाएगा second. Next, Which one of the following metal can not be extracted by carbon reduction? Carbon reduction से किसका नहीं किया जा सकता? तो अभी मैंने बोला आयरन, पीबी का कार्बन रिडक्शन किया जा सकता है, आयरन का भी किया जा सकता है, जिंक का भी किया जा सकता है। एल्यूमिनियम मोर इलेक्ट्रोपोजिटिव एलिमेंट है, मोर इलेक्ट्रोपोजिटिव एलिमेंट, इसका कौन सा रिडक्शन करते हैं हम? इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन हम यूज में लेते हैं। तो पूछा है कि कौन सा यूज में one of the following metal can not be extracted by carbon reduction, तो आंसर जो जाएगा वो जाएगा फोर, एल्यूमिनियम को हम यूज में नहीं ले सकते, तो fourth is correct answer. Next, among the following group of oxide the group that can not be reduced by carbon to give respective metal. Carbon से किसका रिडक्शन नहीं किया जा सकता रेस्पेक्टिव मेटल बनाने के लिए? तो Cu2 का किया जा सकता है, कॉपर का देखो कॉपर का सेल्फ रिडक्शन भी होता है, सुन लेना, कॉपर का सेल्फ रिडक्शन भी होता है और कॉपर का कार्बन रिडक्शन भी होता है, दोनों तरह के रिडक्शन होते हैं, ठीक है। बट यहां पे देखो कार्बन और एसएन दोनों को कार्बन से रिड्यूस किया जा सकता है, आयरन और ZnO को भी कार्बन से रिड्यूस किया जा सकता है, पीबी और FeO को भी कार्बन से रिड्यूस किया जा सकता है, Cu और K2O को रिड्यूस नहीं किया जा सकता है। Cu2O को कार्बन से रिड्यूस करके हम Cu में लेके आ सकते हैं, बट CuO का कार्बन रिडक्शन नहीं होता है। और K2O मोर इलेक्ट्रोपोजिटिव एलिमेंट मैंने भी बोला है इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन काम में आता है, तो इसका आंसर जाएगा वो जाएगा third. Next, the process of bringing, ये बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है, समझे क्वेश्चन का मतलब क्या होता है वो समझे। ऐसे क्वेश्चन पे आप ज्यादा फोकस करें, एनसीईआरटी से ही क्वेश्चन बनाया हुआ है। The process of bringing the metal और इट्स ओर, मेटल या और उसका ore, into solution by the action of suitable chemical reagent, followed by extraction of the metal either by electrolysis or by a suitable precipitating agent, that means more electropositive metal is called. तो ये है, this is called hydrometallurgy. जैसे हम एजी और गोल्ड की हाइड्रोमेटलर्जी करते हैं तो सबसे पहले लीचिंग करते हैं, एक सूटेबल सॉल्वेंट यूज में लेते हैं जो NaCN है, उसके साथ कॉम्प्लेक्स बनता है, सोल्यूबल कॉम्प्लेक्स बनता है, फिर हम वहां से मेटल को प्रेसिपिटेट करते हैं by more electropositive element like zinc. हमने ये पढ़ा है कि एजी जो है, Ag2S जो है वो NaCN के साथ रिएक्ट करेगा और पहले बनाएगा AgCN2 का whole twice minus, this is soluble complex. ये कैसा कॉम्प्लेक्स है? सोल्यूबल कॉम्प्लेक्स है। तो ये यहां तक की जो प्रोसेस है ना, this is called leaching, इसका लीचिंग नाम है, this is chemical method. फिर इसका मोर इलेक्ट्रोपोजिटिव एलिमेंट जिंक से हम इसका रिडक्शन करवाते हैं, तो Z N C N four minus two और हमारे पास एजी का प्रेसिपिटेशन आता है। तो इस पूरे प्रोसेस को हम बोलते हैं हाइड्रोमेटलर्जी या फिर जल धातुकर्म। तो आंसर जो जाएगा वो जाएगा second. Okay, next.
ये भी अच्छा क्वेश्चन है। क्रायोलाइट is, तो क्रायोलाइट का सबको पता ही होगा कि क्रायोलाइट किसको बोलते हैं, Na3AlF6। तो इसमें भी Na3AlF6, इसमें भी Na3AlF6, इसमें भी, इसमें भी, तो क्रायोलाइट तो ये है ही। अब फिर बोला है क्रायोलाइट का यूज भी क्या है, ये भी ऑप्शन में बोला है, and is use the electrolysis of alumina for decreasing electrical conductivity ना जीना। क्रायोलाइट के साथ CaF2 मिलाया जाता है जो उसकी इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी को बढ़ाता है। Na3AlF6 and used in the electrolysis of alumina. Alumina का जब इलेक्ट्रोलाइसिस करवाते हैं Al2O3, तो उसमें क्रायोलाइट एज ए फ्लक्स मिलाया जाता है for lowering the melting point of alumina. Alumina का मेल्टिंग पॉइंट हम उसका क्या करते हैं, कम करते हैं। एल्यूमिना का मेल्टिंग पॉइंट जो है वो बहुत हाई होता है, 2300 डिग्री सेल्सियस के क्लोज होता है। जब उसमें क्रायोलाइट मिला देते हैं तो वो घट के 900 के क्लोज आ जाता है। तो आंसर जाएगा वो जाएगा second. Next, which of the following is not a concentrated, uh, concentration technique? कौन सी कंसंट्रेट टेक्निक नहीं है? वेरी सिंपल, इससे सिंपल क्वेश्चन मेटलर्जी का बन नहीं सकता कि यहाँ पे लेविगेशन तो हाइड्रोलिक वॉशिंग है, ये कंसंट्रेशन मेथड है। फ्रोथ फ्लोटेशन ये भी सल्फाइड और के लिए करते हैं, कंसंट्रेशन मेथड है। लीचिंग ये केमिकल मेथड है, कंसंट्रेशन मेथड है, बट कंसंट्रेशन मेथड में केमिकल मेथड है जो एजी और एयू के लिए की जाती है, ठीक है। Next calcination, calcination not a concentration technique. Calcination में हम और को हीट करते हैं इन एब्सेंस ऑफ एयर, तो आंसर जो जाएगा वो जाएगा फोर्थ। नाउ बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। During the process of electro refining of copper, some metal present as a impurity settle down as a anode mud. These are. Anode mud पे नीचे की तरफ कौन सी इंप्योरिटीज आती है? तो ये ध्यान रखना कि जब हम इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन करवाते हैं तो प्योर मेटल, ठीक है, ये प्योर मेटल, प्योर मेटल इसका हम बनाते हैं एनोड, सॉरी कैथोड, ये कैथोड हम बनाते हैं, और जो इंप्योर मेटल है उसका हम बनाते हैं एनोड। तो यहां जब रिडक्शन होगा तो यहां पे कौन सी इंप्योरिटीज एनोड के नीचे डिपॉजिट होती है वो क्वेश्चन में पूछा हुआ है। तो ध्यान रखना मोर लेस इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट, जो कॉपर से लेस इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट है, लेस इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट, और लेस इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट कौन से हैं, एजी और एयू। तो तरह से सिंपल क्वेश्चन एनसीईआरटी में साफ साफ लिखा हुआ है कि एनोड मड पे हमें ये ये मिलता है, तो आंसर इसका आ जाएगा third. Next, Which of the following is not correctly matched, कौन सा करेक्टली मैच्ड नहीं है? देखो ZnCO3 है, पहले हमने जिंक, इससे जिंक हमें बनाना है तो पहले कैल्सिनेशन करवाना पड़ेगा, कार्बोनेट के लिए कैल्सिनेशन होता है, ये मैं पहले बोल चुका हूं। फिर फॉलोड बाय स्मेल्टिंग, स्मेल्टिंग मतलब इसका हम कार्बन से क्या करवा देंगे, रिडक्शन करवा देंगे, कार्बन रिडक्शन, ठीक है। फिर एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड, तो इसका पहले कैल्सिनेशन करवाते हैं, डेफिनेटली कैल्सिनेशन करवाते हैं, जिससे ये कैल्सिनेशन में ये Al2O3 में कन्वर्ट हो जाता है, फॉलोड बाय स्मेल्टिंग ना। एल्यूमिनियम के लिए स्मेल्टिंग यूज में नहीं लेते हैं, एल्यूमिनियम के लिए हम इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन यूज में लेते हैं, तो ये गलत है। पीबीएस, पीबी का पहले पार्शियली रोस्टिंग करवाया, तो पीबीएस का जब पार्शियली रोस्टिंग करवाएँगे तो कुछ पीबीएस पीबीओ में जाएगा और कुछ पीबीएसओ4 में जाएगा। जो रिमेनिंग पीबीएस है, क्योंकि पार्शियल रोस्टिंग करवाया है, रिमेनिंग पीबीएस जो है वो पीबीएसओ4 और पीबीओ, इन दोनों का इसमें S माइनस टू जो है वो रिड्यूसिंग एजेंट का काम करेगी और इन दोनों का रिडक्शन करके क्या ले आता है, पीबी ले आता है। तो ये तो सही है, ये भी सही है, ये भी सही है। Cu2S copper complete roasting करवा ली, क्योंकि पार्शियली रोस्टिंग करवाते तो सेल्फ रिडक्शन आएगा। कंप्लीट रोस्टिंग करवा ली, कंप्लीट Cu2S को Cu2O में कन्वर्ट कर दिया, उसके बाद हमने उसका क्या करवाया, कार्बन रिडक्शन करवाया, मतलब Cu2S जो है वो कन्वर्ट हो गया Cu2O में, ये रोस्टिंग से हो गया, फिर इसका कार्बन से हमने क्या करवा दिया, रिडक्शन करवा दिया, और यहां ये मेथड भी सही है। तो हमें पूछा है नॉट करेक्टली मैच्ड, तो उसका आंसर आएगा third. Next, when an impurity in metal has greater affinity for oxygen and is more easily oxidized than the metal itself, then the metal is refined by। बोला है कि इंप्यूरिटीज जो मेटल में जो इंप्यूरिटीज है उनकी ऑक्सीजन के लिए एफिनिटी ज्यादा है, ऐसे मेथड में, ऐसे केस में हम कौन सा मेथड प्यूरिफिकेशन के लिए यूज में लेते हैं, तो वो है क्यूपेलेशन। समझे इस मेथड को कि क्या मेथड है ये। जैसे एजी में, एजी में पीबी एजे इंप्यूरिटीज प्रेजेंट है, ये इंप्यूरिटीज है, एजी में पीबी एजे इंप्यूरिटीज है। अब एजी और पीबी में ऑक्सीजन के लिए एफिनिटी ज्यादा किसकी है, तो पीबी की ज्यादा एफिनिटी रहेगी, मोर इलेक्ट्रोपॉजिटिव है एजी से, तो ये more affinity, more affinity for oxygen. तो एयर की प्रेजेंस में हीट करेंगे तो पीबी कन्वर्ट हो जाएगा पीबीओ में, जो कि वोलेटाइल हो जाएगा और हमें प्योर एजी ऑब्टेन हो जाएगा। This method is called cupellation या खरपरण। नेक्स्ट, What is the appropriate process for the extraction of lead from galena? हमें गैलेना इसको बोलते हैं, पीबीएस को हम बोलते हैं गैलेना, और इससे हमें बनाना है लेड। तो पहले तो हम क्या करवाएंगे, फ्रोथ फ्लोटेशन। तो पहले तो इस पे प्रोसेस हम डालेंगे ए फ्रोथ फ्लोटेशन, तो ये कंसंट्रेशन हो गई। फिर उसके बाद इसका हम करवाएंगे रोस्टिंग, तो इसके बाद एस के बाद हमारे पास यहां ये कंसंट्रेटेड हो गया, कंसंट्रेटेड। उसके बाद हम रोस्टिंग करवाएंगे, सी प्रोसेस करवाएंगे, तो ये कन्वर्ट हो जाएगा पीबीओ और पीबीएसओ4 में। जो रोस्टिंग करवाएंगे वो पार्शियल करवाएंगे, उसके बाद वही पीबीएस इसका क्या करेगा, सेल्फ रिडक्शन करेगा, सेल्फ रिडक्शन करेगा, तो फिर हमें पीबी मिल जाएगा। तो ऐसा ऑप्शन देखें हम कि पहले फ्रोथ फ्लोटेशन करवाना है, उसके बाद हमें रोस्टिंग करवानी है, उसके बाद हमें सेल्फ रिडक्शन करवाना है, और बाकी कोई सा यूज काम में नहीं आएगा। तो ए सी डी ऐसा ऑप्शन सेकंड में दिया हुआ है, तो second is correct answer. Next, in purification of bauxite ore it is mixed with coke and heated at 1800 degree Celsius in presence of nitrogen this. तो बॉक्साइट Al2O3 और X H2O bauxite, इसको हमने हीट किया कार्बन और N2 से हीट किया, इसमें इंप्योरिटीज होती है SiO2 की, और हमारे पास बनता है एल्यूमिनियम नाइट्राइट, जिसका हम करवाते हैं हाइड्रोलाइसिस, तो हमारे पास बन जाता है AlOH का होल थ्राइज और NH3 side product हमें मिलता है। फिर AlHO3 को हीट करते हैं तो हमें क्या मिलता है, Al2O3। तो ये पूरी प्रोसेस का नाम है सरपेक प्रोसेस। आपको पता है leaching of aluminium, aluminium gold और सिल्वर तीन की लीचिंग की जाती है। एल्यूमिनियम की लीचिंग के तीन प्रोसेस है, बेयर प्रोसेस, होल प्रोसेस और सरपेक प्रोसेस। सरपेक प्रोसेस में हम जो सॉल्वेंट है हमारा वो है कार्बन और नाइट्रोजन। तो ये सरपेक प्रोसेस का एग्जाम्पल है। Next, select the reaction which does not occur in Bessemer's converter. कौन सी रिएक्शन बेसेमर कन्वर्टर में नहीं होती है? तो आप देखिए बेसेमराइजेशन करवाते हैं किसका, कॉपर का हम बेसेमराइजेशन करवाते हैं। तो जब कॉपर का बेसेमराइजेशन करवाते हैं तो हमारे पास Cu2S और FeS जो है कॉपर मेट, ये जो फर्स्ट फर्स्ट क्वेश्चन था इस पे, इसको हमने बोला है कॉपर मेट, ये होता है कॉपर मेट। तो इसका हम सबसे पहले रोस्टिंग करवाते हैं, एयर की प्रेजेंस में हीट करते हैं तो Cu2S convert होता है एयर की प्रेजेंस में हीट करने पे Cu2O, फिर इस Cu2O को Cu2S क्या करता है, ये सेल्फ रिडक्शन वाली प्रोसेस आ जाती है, सेल्फ रिडक्शन इसमें होता है और कॉपर और SO2 बनता है। एक प्रोसेस तो ये होता है। दूसरा FeS जो है वो भी ऑक्सीजन से रिएक्ट करके क्या बनाता है, FeO बनाता है। फिर FeO react करता है SiO3 से, ये हम Ag क्या मिलाते हैं, SiO2, SiO2 ये हम मिलाते हैं इसमें Ag flux, तो हमें जो स्लेग मिलता है वो बनता है FeSiO3 का। ये बेसेमराइजेशन में होता है, तो ये वाली रिएक्शन हो रही है बेसेमराइजेशन में, ये वाली Cu2SO2 Cu2O में जा रहा है, ये वाली रिएक्शन भी हो रही है, FeO SiO2 slag बन रहा है, ये वाली रिएक्शन भी हो रही है, ये नहीं हो रही। कॉपर पायरेटीज है तो ये तो रिवर बैटरी फ्यूरेनेस में होती है, वहां से कॉपर मेट मिलता है, उसका बेसेमराइजेशन करवाते हैं, तो कौन सी रिएक्शन नहीं होगी, तो आंसर जो जाएगा वो जाएगा फोर्थ, फोर्थ रिएक्शन नहीं होगी। ऑल क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following process is not involved in the extraction of Ag from argentite? हमें Ag2S से Ag बनाना है, तो सबसे पहले इसकी क्या करवाते हैं हम, लीचिंग करवाते हैं। क्या करवाते हैं, लीचिंग करवाते हैं कि अप्रोप्रिएट सॉल्वेंट लेते हैं NaCN, तो कॉम्प्लेक्स बनता है AgCN का होल ट्वाइस और माइनस। फिर मोर इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट जिंक से ये काम करता है, यहाँ रिड्यूसिंग एजेंट का, इसका रिडक्शन करवाते हैं तो कॉम्प्लेक्स बनता है ZnCN4-2 और Ag का हमें प्रेसिपिटेट मिल जाता है। ये मैंने पहले भी बताई है, पीछे क्वेश्चन में भी आई है। तो इस प्रोसेस को हम हाइड्रोमेटलर्जी बोलते हैं। फॉर्मेशन ऑफ साइनाइड, साइनाइड का फॉर्मेशन होता है, reduction of zinc by zinc metal, zinc metal से रिडक्शन होता है। तो ये कौन सा मेथड नहीं हुआ इसमें, लेविगेशन नहीं हुआ, तो आंसर जो जाएगा वो जाएगा third. Okay clear, very simple question. Next, select the incorrect statement कि इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है। Based on reactivity series occurrence of certain element take place in native state. जो इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में जो नीचे की तरफ आते हैं, जिनकी रिएक्टिविटी कम है, वो नेचर में नेटिव स्टेट में एग्जिस्ट करते हैं, क्योंकि उनकी रिएक्टिविटी कम है। और हाइड्रोजन से नीचे वाले हैं उनकी रिएक्टिविटी कम ही होती है। कॉपर है, एजी है, एयू है, ये इनकी बात हम कर रहे हैं, तो ये तो सही है। Due to the basic nature of oxide, oxide की basic nature of alkaline earth metal, तो एल्कलाइन अर्थ मेटल जैसे MgO है, ये एल्कलाइन अर्थ मेटल का ऑक्साइड है, ठीक है। They combined with atmospheric acidic oxide. अब ये CO2 है वो एटमॉस्फेरिक, एटमॉस्फेरिक एसिडिक ऑक्साइड है। कौन सा ऑक्साइड है? Atmospheric acidic oxide. इसके साथ रिएक्ट करके क्या बना देगा, ये MgCO3 बनाएगा, सॉल्ट बनाएगा। तो giving salt, this is salt. तो ये स्टेटमेंट सही है, ये भी सही है, ये भी सही है। चाल्कोपायराइटिस और contain both copper and Fe, chalcopyrites और तो चाल्कोपायराइटिस में कॉपर और Fe होता ही है, ये होता है CuFeS2, तो ये भी सही है। बोथ एंजेलेसाइट, एंजेलेसाइट क्या होता है? PbSO4 को एंजेलेसाइट बोलते हैं। कैसिटेराइट क्या होता है? SnO2 contain Pb, गलत हो गया, एंजेलेसाइट में Pb है, कैसिटेराइट में Pb नहीं है। इनकरेक्ट आपसे पूछा हुआ है, तो आंसर जो जाएगा fourth. Next, Which of the following not correctly matched? Removal of oxide impurities from impure copper. तो पोलिंग प्रोसेस ग्रीन हुड से हम उसको स्टीयर करते हैं स्लोली, तो हाइड्रोकार्बन गैस रिलीज होती है। जो इंप्योर कॉपर में एक ऑक्साइड की जो इंप्योरिटीज होती है सी यू टू ओ है, इसको हाइड्रोकार्बन गैस जो है वो रिड्यूस कर देती है किसमें, कॉपर में। <coughs> तो ये तो सही है poling. Removal of PB impurities from AG, cupellation ये मैंने अभी बोला है कि ऑक्सीजन की एफिनिटी ज्यादा होती है, पीबी की ऑक्सीजन के लिए एफिनिटी ज्यादा है, तो इसको रिमूव करने के लिए हम क्यूपुलेशन यूज में लेते हैं, ये भी सही है। Obtaining wrought iron from cast iron, हमें पता है कि जब ब्लास्ट फ्यूरेनस में हम आयरन की मेटलर्जी में जब हमें जो आयरन मिलता है वो कास्ट आयरन होता है, उस कास्ट आयरन को रोट आयरन में कन्वर्ट करते हैं हम रिवर्बेटरी फ्यूरेनस में सिलिका की लाइनिंग लेते हैं, हेमेटाइट और उसमें डालते हैं जो कार्बन को ऑक्सीडाइज करता है, जिससे कार्बन का कंटेंट कम हो जाता है। तो ये गलत है, इसमें डाउट नहीं होना चाहिए। एनसीईआरटी में यहां पे रिवर्बेटरी फ्यूरेनस लिखा हुआ है, ठीक है। बेसेमराइजेशन ये प्रोसेस है स्टील फॉर्मेशन की, स्टील फॉर्मेशन में हम बेसेमराइजेशन यूज में लेते हैं। कास्ट आयरन से रोट आयरन बनाने में हम बेसेमराइजेशन यूज में नहीं लेते हैं, कोई डाउट नहीं होना चाहिए। तो ये हमें बोला नोट करेक्टली, तो आंसर तो थर्ड आएगा। Refining of nickel Mond process, तो N I C O four volatile compound है, टूट जाता है एन आई और सी ओ में। तो फर्स्ट सेकंड फोर्थ करेक्ट है, थर्ड क्या है वो इनकरेक्ट है। बेसेमराइजेशन से स्टील फॉर्मेशन होता है, कास्ट आयरन से रोट आयरन बनाते हैं, वो रिवर्बेटरी फ्यूरेनस में बनाते हैं। ओके, नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अच्छा क्वेश्चन है, एलिगम डायग्राम से थोड़ा सा क्वेश्चन को घुमाया है, तो ऐसे क्वेश्चन एक दो तो होने चाहिए पेपर में। थोड़ा सा समझे एलिगम डायग्राम का बेसिक कंसेप्ट, क्योंकि एनसीईआरटी में सब दिया हुआ है। Which of the following statement is incorrect Ellingham diagram for a metal? In general on increasing temperature free energy change also increase. जी हाँ, ये स्टेटमेंट सही है। आप थोड़ा सा इसको समझने की कोशिश करें कि यहां पे मान लो मैंने जीरो लिया, यहां पॉजिटिव है और यहां नेगेटिव है और ये डेल जी है और इधर टेम्परेचर है। मैं जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ाऊंगा डेल जी नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ जाएगा। ये टेम्परेचर बढ़ाने पर डेल जी जो है वो पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ, नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ जाएगा, मतलब जीरो को टच करना स्टार्ट करेगा। जीरो को टच करना स्टार्ट करेगा, इसका मतलब वैल्यू इंक्रीज हुई है। नेगेटिव में कम हुआ, इसका मतलब वैल्यू इंक्रीज हुई है। सुन ले वापस से, in general on increasing temperature, मैंने टेम्परेचर इंक्रीज किया, free energy change also increase, तो फ्री एनर्जी चेंज भी क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, पॉजिटिव में वैल्यू आ रही है, इसका मतलब बढ़ रहा है, नेगेटिव में कम हो रहा है, इसका मतलब बढ़ रहा है। ये स्टेटमेंट सही है। Graph for which del S is negative will have positive slope. इसको थोड़ा सा समझे हम, तो इसको समझने के लिए मैं इसको मिटा देता हूं एक बार, कि हम ये पढ़ते हैं डेल जी बराबर del H minus T del S, ये इक्वेशन हम पढ़ते हैं, ठीक है। तो डेल जी को तो ले लेता हूं मैं वाई एक्सिस पे, ठीक है, और डेल एच हो गया मेरा सी माइनस, अब मैंने बोला कि डेल एस इज नेगेटिव, तो इसको भी मैंने क्या लिया है, नेगेटिव लिया है। तो नेगेटिव नेगेटिव हुए, ये नेगेटिव नेगेटिव क्या होंगे, पॉजिटिव, मतलब स्लोप कैसा आने वाला है, ये क्या है आपका स्लोप है, स्लोप कैसे आने वाला है, पॉजिटिव स्लोप आने वाला है, पॉजिटिव स्लोप आने वाला है। तो यहां graph for which del S is negative will have positive slope, तो डेफिनेटली सही है। Graph for which del S is negative, del S वापस नेगेटिव रखा, ये डेल एस मैंने यहां पे नेगेटिव रखा था, विल हैव नेगेटिव स्लोप, ना जी ना, स्लोप अभी ऊपर वाला देखो, ऊपर वाले में मैंने पॉजिटिव स्लोप बनाया है, तो इनकरेक्ट हमसे पूछा है, तो third is incorrect. Hopefully question समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट बात करते हैं, which of the following minerals does not contain iron. तो देखो मैग्नेटाइट ये होता है Fe3O4, तो इसमें आयरन है। मैग्नेसाइट ये होता है MgCO3, इसमें मैग्नीशियम है। हेमेटाइट ये होता है Fe2O3, इसमें आयरन है। लिमोनाइट Fe2O3 और 3H2O, this is limonite. तो आयरन इसमें है, इसमें है, इसमें है। सेकंड में आयरन नहीं है, तो second is correct answer. Next, impure aluminium is purified. तो देखो बेयर प्रोसेस, होल प्रोसेस और सरपेक प्रोसेस, ये जो प्रोसेस है वो है लीचिंग मेथड, लीचिंग प्रोसेस है ये, और ये कंसंट्रेशन फॉर बॉक्साइट, ये बॉक्साइट के लिए हम कहां यूज में लेते हैं, कंसंट्रेशन में यूज लेते हैं। हुप प्रोसेस में हम इसको प्यूरिफाई करते हैं, हुप्स प्रोसेस में हम इसको प्यूरिफाई करते हैं, तो आंसर जाएगा third. Next, purification of silicon element used in semiconductor is done by, high purity का सेमीकंडक्टर में जो एलिमेंट यूज होता है वो हाई प्योरिटी का होता है, और हाई प्योरिटी का एलिमेंट अगर हमें ऑब्टेन करना है, उसका एक्सट्रैक्शन करना है, तो उसका रिफाइनिंग किया जाएगा जोन रिफाइनिंग मेथड से, जिसका मेथड मैंने अभी बताया था कि impurities are more soluble in molten metal comparative to solid metal, तो इसका आंसर आएगा zone refining. Next, in blast furnace maximum temperature, तो ब्लास्ट फ्यूरेनस जो होती है, ठीक है, यहां पे ये, ये होता है, यहां पे ये होता है हीट ऑफ कंबशन, और हीट ऑफ कंबशन में टेम्परेचर मैक्सिमम होता है, तो आंसर जाएगा जोन ऑफ कंबशन। ऊपर की तरफ जाएँगे टेम्परेचर डिक्रीज होता जाएगा, नीचे की तरफ टेम्परेचर बढ़ता जाएगा। Next, in which of the following mineral aluminium is not present, किसमें एल्यूमिनियम प्रेजेंट नहीं है? तो देखो mica, cryolite, feldspar, these are aluminium mineral, aluminium ये मिनरल्स है। फ्लोरोस्पार बोलते हैं हम सी ए एफ टू को, ठीक है। ये जो क्रायोलाइट है वो तो आप जानते ही हो N A three A L F six है, और मिका और फेल्सपार है वो थ्री डी सिलिकेट है, एल्यूमिनियम सिलिकेट। कौन से हैं? एल्यूमिनियम सिलिकेट। तो आंसर जाएगा फोर्थ। नेक्स्ट सिंपल क्वेश्चन है, इन द इक्वेशन एट एम लिया, साइनाइड लिया, एच टू लिया और ओ टू लिया। तो साइनाइड आपको एक्वस सॉल्यूशन लिया है O2 की प्रेजेंस में। O2 यहां ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का काम करता है। किसका काम करता है? ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का काम करता है। जो नेटिव और चाहे वो Ag ले लो, Ag को Ag plus में लेके जाएगा, या Au ले लो, Au को भी Au plus में लेके जाएगा। तो ये आ जाएगा third. This is hydrometallurgy. Next, which of the following process is not a physical process of separation? मैंने बोला मैग्नेटिक सेपरेशन फिजिकल है, फ्रोथ फ्लोटेशन फिजिकल है, लेविगेशन फिजिकल है, लीचिंग केमिकल मेथड है। कौन सा मेथड है? केमिकल मेथड ऑफ कंसंट्रेशन। ये कंसंट्रेशन का ऑफ कंसंट्रेशन, ये कंसंट्रेशन का केमिकल मेथड है। और ये किसके लिए किया जाता है? एल्यूमिनियम के लिए, एजी के लिए और गोल्ड के लिए किया जाता है। इसके लिए तीन प्रोसेस मैंने बोली है, hole process, bare process, Serpek process. AG और एयू के लिए हम सॉल्वेंट यूज में लेते हैं NaCN, हाइड्रोमेटलर्जी जिसको हम बोलते हैं। तो यहां आंसर जाएगा वो जाएगा third. Next, which one of the following reaction is an example of calcination process? तो देखो ये भी कैल्सिनेशन नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, केवल डी कैल्सिनेशन प्रोसेस है। Which one of the following reaction is a not example of calcination? तो ए बी सी कैल्सिनेशन नहीं है, इसका एक्सप्लेनेशन मैं ऑलरेडी पीछे एक क्वेश्चन में दे चुका हूं, तो वही सेम कंसेप्ट यहां पे अप्लाई हुआ है। Next, in electro refining of metal the impure metal is made the anode and strip of pure metal the cathode during the electrolysis of an aqueous solution of a complex metal salt. This method cannot be used for refining of. किसके रिफाइनिंग के लिए ये मेथड यूज में नहीं लिया जाएगा? तो इलेक्ट्रो रिफाइनिंग लेते हैं यूज में सिल्वर के लिए, कॉपर के लिए और गोल्ड के लिए, इनके लिए हम इलेक्ट्रोलाइट, इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग यूज लेते हैं। एल्यूमिनियम के लिए हम रिफाइनिंग नहीं करते हैं, एल्यूमिनियम की रिफाइनिंग करते हैं हुप्स प्रोसेस से। तो आंसर जो जाएगा वो जाएगा third. Next, consider the following reaction at thousand degree Celsius. आपको ये एलिगम डायग्राम से रिलेटेड क्वेश्चन है, सिंपल क्वेश्चन है, कुछ भी नहीं है। देखें जिंक सॉलिड है, ZnO का जो डेल जी नेगेटिव में आ रहा है वो 360 किलो जूल पर मोल आ रहा है, कार्बन का जो आ रहा है वो ज्यादा नेगेटिव आ रहा है, तो मोर मोर डेल जी नेगेटिव वाला लेस डेल जी नेगेटिव वाले का रिडक्शन कर सकता है। वापस सुन ले, जिसका डेल जी मोर नेगेटिव है उसका रिडक्शन लेस, जिसका डेल जी मोर नेगेटिव है वो लेस डेल जी नेगेटिव वाले का रिडक्शन कर सकता है। रिएक्शन को अगर लिख के बताएं तो लिख के भी बताया जा सकता है कि अगर मैं इस रिएक्शन को ZnO और इसको लिखूं जिंक और हाफ O2, तो इसके लिए डेल जी की जो प्रोसेस है वो आएगी प्लस 360, अपोजिट हो जाएगी। यहां मैं लिखूं कार्बन, ठीक है, और ये हाफ O2 और ये CO, इसके लिए डेल जी आएगा आपका, वो बोला है माइनस फोर सिक्सटी। बैलेंस कर दो रिएक्शन को, O2 से O2 cancel out कर दो, तो रिएक्शन हो गई ZnO plus C zinc plus CO। Del G इस रिएक्शन के लिए क्या आ गया, 360 में से 460 गए तो माइनस हंड्रेड, ठीक है, तो रिडक्शन हो गया। तो ZnO is more stable than CO ना, जिसका डेल जी ज्यादा नेगेटिव वो मोर स्टेबल, जिसका डेल जी ज्यादा नेगेटिव वो मोर स्टेबल, गलत हो गया। ZnO can be reduced by to zinc by carbon, जी हाँ, ZnO को मैंने कार्बन से क्या कर दिया, रिड्यूस कर दिया, सही स्टेटमेंट है। ZnO and CO are formation at equal rate ना, इक्वल रेट से नहीं बन रहा, इनका डेल जी अलग अलग आ रहा है तो इक्वल रेट से कैसे बन जाएगा, गलत है। ZnO can not be reduced by zinc by C in zinc, reduce to zinc, तो ये तो कर रहा है ना, तो ये भी गलत हो गया, तो आंसर जो जाएगा वो second is correct. Next, del G and T plot in the Ellingham diagram, slope downward for the reaction, कि किसका स्लोप रिएक्शन के लिए, तो यहाँ डाउनवर्ड हमें पूछा है कि किसका आएगा, तो वही टेम्परेचर अपना जो है वो जिस एलिंगम डायग्राम जो है वो इधर डेल जी लिया मैंने, यहां मैंने जीरो लिया, यहां पॉजिटिव लिया, यहां नेगेटिव लिया और इधर मैंने टेम्परेचर लिखा। तो मैग्नीशियम का तो ऐसे जाएगा, ये मैग्नीशियम का हो गया। उसके बाद एजी का भी लो टेम्परेचर पे जीरो को टच कर जाएगा, लो टेम्परेचर पे जीरो को टच कर जाएगा, ये एजी का हो गया। कार्बन का जो डायग्राम आता है वो ऐसे आता है, डाउनवर्ड आता है, कार्बन का एलिंगम डायग्राम में डाउनवर्ड आता है और सीओ का भी अपवर्ड की तरफ जाता है, तो आंसर जाएगा वो जाएगा थर्ड, ये जो है वो कार्बन का है।
हम पढ़ते तो हैं हाई टेम्परेचर पे कार्बन बेस्ड रिड्यूसिंग एजेंट है, लो टेम्परेचर पे सीओ, तो ये ऐसा देखो, ये ऐसा जाता है, ये सीओ वाला है और ये यहां से ये वाला कार्बन वाला है, ये सीओ वाला है और ये कार्बन वाला। तो इस पॉइंट से पहले ये 710 डिग्री सेल्सियस के आसपास होता है, इससे पहले सीओ बेस्ड रिड्यूसिंग एजेंट है, बाद में कार्बन बेस्ड रिड्यूसिंग एजेंट है। Next, the incorrect match in the following, purification of aluminium metal Baeyer's method ना, ये तो कंसंट्रेशन का मेथड है, this is concentration method, तो ये तो गलत हो गया। Poling reduction of Cu2O, जी हाँ ग्रीन हुड से अभी मैंने पीछे एक्सप्लेन किया है, ये सही है। FeCr2O4, तो NaOH और Na2CO3 से रिएक्शन करवाते हैं तो बनता है Fe2O3 और आपके पास आता है Na2CrO4। हम ये डी ब्लॉक में ये रिएक्शन पढ़ते हैं, डी ब्लॉक में। फिर है AG MacArthur cyanide process, मतलब this is hydro metallurgy, तो ये भी सही है, तो ये भी सही है, गलत कौन सा हुआ? First. Next, which of the following metal never occur in free state, तो सोडियम हाईली रिएक्टिव है, highly reactive metal never in free state, कभी भी फ्री स्टेट में नहीं होगी, तो आंसर जाएगा fourth. Next, in which of the following process roasting and self reduction is required, किसमें रोस्टिंग और सेल्फ रिडक्शन हमें रिक्वायर्ड है? तो यहां तो ये तो रोस्टिंग है, this is roasting, और ये कैल्सिनेशन है, कैल्सिनेशन, और ये वाला in which of the following process roasting and self reduction is required, किसमें? तो ये यहां पहले ZnS गया ZnO में, उसके बाद कार्बन से रिडक्शन करवाया तो ये जिंक में कन्वर्ट हो गया। पीबीएस इसमें हुआ है हमारे पास सेल्फ रिडक्शन, पहले पीबीएस पीबीओ में गया, फिर पीबीएस से रिएक्ट करके ये पीबी और SO2 में गया है, तो फोर्थ। भाई सेल्फ रिडक्शन किसके लिए होता है? कॉपर और पीबी के लिए। तो कॉपर में तो मैंने रोस्टिंग ही दिखाई है केवल, यहां पीबीएस से पीबी बनाना है तो सेल्फ रिडक्शन रिक्वायर्ड है। Fourth answer correct. Which is incorrectly matched for the refining of element, element का रिफाइनिंग करना है तो कौन सा इनकरेक्ट है? Silicon germanium from impurity zone refining method semiconductor में यूज में आते हैं, सही बात है। Sn refined from impurities with high boiling point Pauling method ना, एसएन की जो रिफाइनिंग करते हैं वो किससे करते हैं? लिक्वेशन मेथड से करते हैं। किससे करते हैं? लिक्वेशन से, गलत हो गया। Zinc cadmium from impure with high boiling point distillation, जी हाँ जिंक और कैडमियम एचजी इनका बॉइलिंग पॉइंट कम होता है तो इंप्योरिटी से पहले ये बॉइल हो जाते हैं, डिस्टिलेटेड हो जाते हैं, तो ये मेथड सही है। Aluminium from impurities copper iron hoop method, तो मैंने अभी बताया एल्यूमिनियम को रिफाइनिंग करने का मेथड हुप मेथड है। तो यहां पूछा है इनकरेक्टली मैच है तो वो सेकंड आपका आंसर आएगा, मतलब second is correct. Next, The slag obtained during the extraction of copper pyrites is composed mainly of, तो कॉपर पायरिटीज में C U F E S two होता है, इसको पहले कॉपर मेट में कन्वर्ट कर देते हैं सी you to और एफ ई एस में। फिर यहां से हम जब बेसेमराइजेशन करवाते हैं, बेसेमराइजेशन करवाते हैं तो आयरन का सिलिकेट बनता है F E S I O three, जो एज ए स्लेग होता है। तो यहां बोला है कॉपर, तो कॉपर में कॉपर को तो बाहर क्यों करेंगे, स्लेग तो बाहर करने की चीज है ना, तो इसमें आएगा वो थर्ड आएगा आयरन सिलिकेट। नेक्स्ट देखो, कंसिडर the following reaction. ये अभी मैंने एक पीछे क्वेश्चन करवाया, सेम उसी कंसेप्ट पे है, बट यहाँ थोड़ा सा मैंने ऑप्शन को ऊपर चेंज किया है, थोड़ा सा चेंज किया है। जिंक O2 इसका डेल जी इतना दिया है, कार्बन ग्रेफाइट लिया है मैंने, इसका डेल जी इतना दिया है। तो more negative del G, less negative del G, negative वाले को क्या कर सकता है, रिड्यूस कर सकता है, तो रिड्यूस तो होगा। Zinc can be oxidise by carbon monoxide, ना जी ना। Zinc oxide can be reduce by graphite, सही बात है। Both statement A and B are true, गलत बात है। Both statement A and B are false, ये भी गलत बात है। आंसर जाएगा वो सेकंड जाएगा। कंसेप्ट इसका ऑलरेडी मैं पीछे एक क्वेश्चन में बता चुका हूं। Next, when ZnS and PbS minerals are present together, them NaCN is added and separate them into the froth flotation process as a depressant because. तो देखो PbS जो है ना वो NaCN के साथ रिएक्ट नहीं करेगा, ZnS जो है ना वो NaCN के साथ रिएक्ट करेगा और बनाएगा Na2ZnCN4, और ये कॉम्प्लेक्स बनेगा सोल्यूबल कॉम्प्लेक्स। तो ये फ्रोथर्स के साथ नहीं जाएगा, फ्रोथर्स में केवल PbS जाएगा, ZnS नीचे बॉटम में ही रह जाएगा वाटर के साथ, क्योंकि ये सोल्यूबल हो गया है। तो NaCN क्या कर रहा है, NaCN PbS और ZnS को सेपरेट कर रहा है, ZnS के साथ रिएक्ट करके उसको सोल्यूबल कॉम्प्लेक्स में कन्वर्ट कर रहा है। तो ZnS form soluble complex Na2ZnCN4, second is correct answer. Next, the material mixed before the hematite ore is subjected to smelting in the extraction of iron. Hematite ore जो आपको दिया हुआ है Fe2O3, इसका जब स्मेल्टिंग करवाते हैं तो हम ब्लास्ट फ्यूरेनस में क्या मिक्स करते हैं, यहां इसको किससे चार्ज करते हैं, तो एक तो Fe2O3 तो डाला ही जाएगा, इसके अलावा कोक डाला जाएगा क्या, कोक, और क्या डाला जाएगा CaCO3। तो यहां लाइमस्टोन एंड कोक, आंसर जो जाएगा वो जाएगा सेकंड। ठीक है, कोक, ये कोक बर्न होगा, कंबसन होगा, CO और CO2 में जाएगा, नीचे आएगा, यहां कंबसन में CO और CO2 उड़ेगा, ऊपर से आयरन आ रहा है, उसका रिडक्शन करना स्टार्ट कर देगा। आ गया समझ में, क्लियर? चलो नेक्स्ट, Which of the following reaction form the basis of Goldsmith aluminothermite process? तो एल्यूमिनोथर्माइट प्रोसेस की ये रिएक्शन होती है जहां आयरन हमें लिक्विड फॉर्म में मिलता है और जो रेलवे ट्रैक जो है, जो टूट गया है, ब्रोकन रेलवे ट्रैक का जब हम यूज में लेते हैं तो यहां पे इस तरह से यहां लगा के यहां पे हम मिक्सर डालते हैं ए एल और F E two O three का, तो यहां से आयरन लिक्विड फॉर्म में यहां डिपॉजिट होता जाता है और ये ब्रोकन रेलवे ट्रैक को हम वापस से जोड़ सकते हैं। तो Goldsmith process fourth is correct. Next, calcium silicate formed in the slag formation zone in extraction of iron from hematite ore. Which statement is true for this slag? इस स्लैग के लिए कौन सा कथन सही है? भाई ये बनता है ना C A S I O three, ये स्लैग बनता है, इसके लिए कौन सा है? Does not dissolve in molten iron, जी हाँ, स्लैग की खासियत होती है बीइंग लाइटर होता है जो मल्टन मेटल के ऊपर फ्लोट करता है, तो ये तो सही स्टेटमेंट है। Being lighter float on the molten iron, ये भी सही है, इसमें डिसॉल्व नहीं होता। It used in cement industry as building material, जी हाँ, इसका ये कन्वर्ट हो जाता है थॉमस स्लैग में, सॉरी ये जो स्लैग बना यहाँ C S I O three, इसका यूज हम सीमेंट इंडस्ट्री में कैल्शियम सिलिकेट बना से, होता है सीमेंट में, उसमें और बिल्डिंग मटेरियल में काम में लेते हैं। Catalyse the reoxidation of molten iron, ना गलत स्टेटमेंट है, क्योंकि यहां मल्टन आयरन नीचे जब, अ, ब्लास्ट फर्नेस हम करवाते हैं तो यहां पे, यहां नीचे तो होता है मल्टन आयरन, मल्टन आयरन, और ऊपर यहां पे होता है ये C A S I O three, और यहां से हम blast of hot air supply करते हैं, blast of hot air supply करते हैं। तो ये कैल्शियम सिलिकेट इस आयरन को वापस से ऑक्सीडेशन होने से बचाता है, इस एयर से ये ऑक्सीडेशन ना हो जाए इसलिए कैल्शियम सिलिकेट इसको बचाता है, क्योंकि ऊपर फ्लोट कर रहा है, डायरेक्ट एयर के कांटेक्ट में नहीं आने दे रहा, तो ये कैटेलाइज नहीं करता, ये तो इनहिबिट करता है। तो डी गलत है, बाकी ए बी सी सही है, इस बेस पे आंसर जाएगा third. Next, which of the following are not correct process, कौन सी करेक्ट प्रोसेस नहीं है? गलत। एल्यूमिनियम मोर डेल जी नेगेटिव होता है एल्यूमिनियम का, ये रिएक्शन ऐसी नहीं होती, ये रिएक्शन इधर से इधर जाती है, गलत रिएक्शन है ये, सही रिएक्शन नहीं है। F E two O three को एल्यूमिनियम रिड्यूस करता है आयरन लिक्विड में, तो ये तो गलत रिएक्शन है। जिंक को कार्बन से रिड्यूस हो सकता है, C R two O three का एल्यूमिनियम से रिडक्शन हो सकता है, ये एल्यूमिनोथर्माइट प्रोसेस है, ये हाइड्रोमेटलर्जी है। तो यहां पे जो हमें पूछा है not correct, तो आंसर जो जाएगा हो जाएगा first is not correct. Next, Which of the following process is used the extractive metallurgy of magnesium. तो देखो एस ब्लॉक के मेटल हैं, सोडियम है, पोटेशियम है, मैग्नीशियम है, कैल्शियम है। इनका जब हम इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन करवाते हैं इनके सॉल्ट का, तो हम एक्वस सॉल्यूशन यूज में नहीं लेते। एक्वस सॉल्यूशन यूज में लेंगे तो H2 release हो जाएगी कैथोड पे। हम इनका मल्टन स्टेट में इनको यूज में लेते हैं जहां हमें मेटल रिडक्शन से मिले, तो यहां हम करवाते हैं फ्यूज सॉल्ट का इलेक्ट्रोलाइसिस करवाते हैं। एक्वस में कौन सी गैस बाहर आ जाएगी? H2। Thermite reduction नहीं होगा क्योंकि ये खुद मोर इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट है, एल्यूमिनियम से भी ज्यादा इलेक्ट्रोपॉजिटिव है। सेल्फ रिडक्शन यूज में नहीं होता, सेल्फ रिडक्शन पीबी और कॉपर और Hg के लिए यूज में होता है। तो यहाँ फ्यूज्ड सॉल्ट इलेक्ट्रोलाइसिस कहते हैं। एस ब्लॉक की मेटलर्जी से क्वेश्चन लिया हुआ है। Next, native silver metal from a water soluble complex with a dilute aqueous solution NaCN in the presence of. तो नेटिव सिल्वर और लिया मैंने Ag, तो ये NaCN मैंने लिया डाइल्यूट, तो ये ऐसे रिएक्शन नहीं होगी। Ag को पहले हमें Ag plus में लेके जाना पड़ेगा, तो यहां मुझे O2 डालना पड़ेगा जो किसका काम करेगी? ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का काम करेगी। किसका काम करेगी? ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का काम करेगी। तो नेट पहले Ag को Ag plus में ले जाने के लिए, उसके बाद इसके साथ रिएक्ट करके कॉम्प्लेक्स बनता है, वो बनता है AgCN2 और ये माइनस। तो यहां कौन सा यूज में लेते हैं? ऑक्सीजन यूज में लेते हैं। नेक्स्ट, सिंपल है, मिनरल्स हेमेटाइट, हेमेटाइट क्या हो गया? Fe2O3। Magnetite क्या हो गया? Fe3O4। इसमें आयरन किसमें है? Fe, इसमें आयरन किसमें है? इसमें आयरन है प्लस टू में, और इसमें आयरन प्लस टू में भी है एंड प्लस थ्री में भी है, दोनों आयरन है इसमें। ये तो सब सिंपल सा कंसेप्ट है। तो यहां बोला है कि हमें बोला है कि मिनरल्स हेमेटाइट, हेमेटाइट में आयरन प्लस टू में है, second in hematite and second and third in magnetite. Third very simple question, simple question भी है ये वाला, एलिगम डायग्राम से रिलेटेड क्वेश्चन है। बोल रहा है which of the following line is not correctly represent Ellingham diagram. तो देखो CO2 का सही है, मेटल, मेटल ऑक्साइड का, जो मेटल ऑक्साइड का एलिगम डायग्राम बनता है वो ऊपर की तरफ जाता है, ऐसे जाता है। तो ये जो डायग्राम है ना, ये वाला ऐसे मेटल का, ये गलत है। मतलब इसमें जो M3O है ना, ये वाला, ये गलत रिप्रेजेंटेशन है, ये सही नहीं है। Next, which method is purification of is represent by following equation. इस इक्वेशन से कौन सा टाइटेनियम बनाया, टाइटेनियम आयोडाइड बनाया, फिर ये, तो इसको हम बोलते हैं वैन आर्कल मेथड, ठीक है। Zone sorry vapour phase refining, this is called vapour phase refining, vapour phase refining, ठीक है। नेक्स्ट, Calcination is the process in which, <laughs> simple, इससे क्या सिंपल क्वेश्चन हो सकता है? कैल्सिनेशन क्या प्रोसेस है? कैल्सिनेशन हम और को हीट करते हैं इन एब्सेंस ऑफ एयर, तो ore is heated in absence of air, very simple. Next, ये अच्छा क्वेश्चन है, समझे इसको। In the context of the Hall Heroult process, aluminium के एक्सट्रैक्शन की प्रोसेस है, which of the following statement is false. तो देखो जब हम इसका करवाते हैं तो यहाँ Al2O3 जो है ना वो तो होता है इलेक्ट्रोलाइट, Al2O3 क्या होता है? इलेक्ट्रोलाइट। इसमें मिक्स करते हैं एज ए फ्लक्स Na3AlF6 और CaF2, जो इसके मेल्टिंग पॉइंट को कम करते हैं, मेल्टिंग पॉइंट को डिक्रीज करेंगे और इस इलेक्ट्रोलाइट की कंडक्टिविटी को बढ़ाते हैं। तो और ड्यूरिंग दिस CO और CO2 are product in the process. जी हाँ, जब CO2 बनी है तो पहले CO तो बनी ही है ना। तो एनसीईआरटी में लिखा हुआ है कि हम जब एल्यूमिनियम का प्रोडक्शन करते हैं तो ग्रेफाइट जो एनोड के रूप में काम में लिया, लिया जाता है वो बर्न हो जाता है, ठीक है। तकरीबन एक केजी एल्यूमिनियम के लिए 500 ग्राम कार्बन बर्न होता है almost. Al2O3 is mixed with CF2 which lowers the melting point of the mixture and bring conductivity, सही है। Al plus three is reduced at the cathode to form aluminium, ये भी सही है। Na3Al electrolyte गलत है क्योंकि मैंने बोला इलेक्ट्रोलाइट किसको यूज में लेते हैं, Al2O3 को इलेक्ट्रोलाइट के रूप में यूज लेते हैं, तो ये गलत हो गया। Next, which of the following curve assume that the metal obtained by carbon reduction is in the vapour state, कौन सा वेपर स्टेट में मिलेगा? तो आपको पता है एलिंगम डायग्राम में जो स्लोप चेंज होता है, जैसे यहां मैंने जीरो लिया तो स्लोप ऐसे जाके ऐसे फिर ऐसे हुआ है, तो यहां पे ये तो मेल्टिंग पॉइंट होता है और ये बॉइलिंग पॉइंट होता है। तो आप देखें इसमें हमें यहां पे रिडक्शन हुआ, तो ये वाला तो बॉइलिंग पॉइंट है और ये वाला मेल्टिंग पॉइंट है। सेकंड में देखो यहां रिडक्शन हुआ, ठीक है, तो ये बॉइलिंग पॉइंट है और ये मेल्टिंग पॉइंट है। तो यहां जो मेटल हमें मिलेगा वो कौन सी फॉर्म में मिलेगा, वेपर स्टेट में मिलेगा। इसमें नहीं मिलेगा, इसमें भी नहीं मिलेगा, क्योंकि यहां मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट में नीचे रिडक्शन हो गया। रिडक्शन किस पॉइंट पे हो रहा है, तो इसके बेस पे आएगा आंसर सेकंड। तो ये था paper, hopefully paper fully NCERT based था, NEET लेवल का था, काफी मेहनत से पेपर बनाया गया होता। होपफुली आपने पेपर को एंजॉय किया होता। फिर भी अगर किसी प्रॉब्लम में, क्वेश्चन में प्रॉब्लम हो तो आप एक बार Video Solution देखें, ठीक है। Thank you so much.